नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर जी हम तो बहुत बढ़िया हैं, आप सुनाइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं, प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। रिवीजन वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सीए फाइनल चैप्टर है आपका अगला कंप्यूटेशन ऑफ जीएसटी का। बाबा की बूटी के मुताबिक अगर हम बात करके चलें तो हमने चर्चा कर ली है गुड्स और सर्विसेज क्या होता है क्या नहीं होता है, उसके बाद में सप्लाई कब बनती है कब नहीं बनती है, इंटर इंट्रा का पूरा डिस्कशन हुआ। ये गुड्स या सर्विसेज की सप्लाई इंट्रा या इंटर टैक्सेबल पर्सन के हाथों से होनी चाहिए, वो भी हमने देख लिया। और जो भी हमारी सप्लाई है वो एग्जेम्प्टेड अगर नहीं है तो जीएसटी लगाया जाएगा, और अगर जीएसटी लगेगा तो कैसे लगेगा, उसके लिए अब हम आ गए हैं यहाँ कंप्यूटेशन ऑफ जीएसटी के बॉक्स पर हम आ चुके हैं, राइट, यस। तो जीएसटी कंप्यूट करने के लिए हमारे पास में दो प्रकार की स्कीम सजेस्ट करी गई हैं, और उन दो स्कीम के अंदर एक आती है आपकी रेगुलर स्कीम, एक आती है आपकी आ, क्या बोलते हैं <clears throat> कॉम्पोजिशन स्कीम आपकी यहां पर आती है, ठीक है। तो पहले हम बात कर रहे हैं आपसे रेगुलर स्कीम की। तो रेगुलर स्कीम के अंदर रेगुलर तरीके से ही बातें सारी करी जाती हैं, और हमें जीएसटी कंप्यूट करने के लिए दो या तीन एलिमेंट की जरूरत पड़ती है। तीसरा एलिमेंट होता है रेट ऑफ एक्सचेंज का। अगर आपकी ट्रांजैक्शन इंटरनेशनल लेवल की होती है तो आपको रेट ऑफ एक्सचेंज की आवश्यकता पड़ती है, अदरवाइज इसकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के अंदर चूंकि करेंसी फॉरेन करेंसी होती है, इसलिए रेट ऑफ एक्सचेंज की आवश्यकता पड़ती है। तो यहां पर बताया जाता है रूल नंबर 34 बात करेगा। दरअसल यहां पर सेक्शन नंबर 15 आएगा और रूल नंबर 27 से लेकर रूल नंबर 35 तक यहां आपको देखने के लिए मिलेंगे। इन्हीं रूल्स के बीच में रूल नंबर 34 आता है और वो ये कहता है कि अगर आप सर्विस सेक्टर की बात कर रहे हैं तो इसके लिए rate of exchange generally accepted accounting principles यानी कि गैप के मुताबिक लिया जाएगा। गैप का मतलब आपके एएस या इंड एएस के मुताबिक जो भी आपका स्पॉट रेट या एवरेज रेट होता है वो यहां पर कंसिडर किया जाता है। लेकिन गुड्स के संबंध में शुरुआत में तो यही था कि भाई गुड्स के संबंध में भी गैप के अनुसार जो रेट ऑफ एक्सचेंज आता है वो यहां पर लिया जाएगा, वैसे करके बोला जाता था। परंतु मालिक बाद में फिर उन्होंने दिक्कत समझी कि चूंकि जो इंपोर्ट ऑफ गुड्स होता है वो पूर्ण रूप से कस्टम वालों को हैंडओवर कर रखा है और इंपोर्ट ड्यूटी के साथ ही इंपोर्ट ऑफ गुड्स के ऊपर जीएसटी की कैलकुलेशन करी जाती है, तो उसके लिए दिक्कत वाली बात हो सकती थी, because import duty calculate करने के लिए जो सीबीआईसी है उसके द्वारा नोटिफाइड रेट लिया जाता है और उसी के साथ जो आईजीएसटी कैलकुलेट हो रहा है उसके लिए हम इस्तेमाल करें अपना लाइक गैप का रेट ऑफ एक्सचेंज। तो थोड़ा सा भ्रांति हो रही थी, दिक्कतें हो रही थी, इसलिए to make an alignment government ने क्या किया कि ठीक है, जो इंपोर्ट ड्यूटी के लिए हम रेट ऑफ एक्सचेंज इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि सीबीआईसी के द्वारा प्रेस्क्राइब्ड, वही वाला गुड्स के लिए भी इस्तेमाल किया जाएगा। तो गुड्स के लिए सीबीआईसी वाला रेट और सर्विसेज के लिए आपका जो गैप के द्वारा यानी एएस या इंडीएस के द्वारा निकाला गया रेट है वो यहां पर अपना कंसिडर किया जाता है। और प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ठीक है राधे, हाँ सर जी एकदम ठीक है, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, उसके बाद नंबर आता है आपका मालिक यहां पर रेट ऑफ टैक्स का, तो ये आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है, as notified by the CA institute. जो कॉम्पोजिट स्कीम होती है उसके अंदर जो रेट ऑफ टैक्स होते हैं वो तो आपको याद रखने की आवश्यकता है। रेगुलर स्कीम के अंदर जो रेट लगते हैं, रेगुलर रेट ऑफ जीएसटी, वो सब आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं होती है। ठीक है, उसके बाद में आता है आपका वैल्यू ऑफ सप्लाई के बारे में बताइए साहब, आप क्या जानते हो, कैसे निकालोगे आप इसे। तो सेक्शन नंबर 15 यहां पर आता है। इतना हमें पता होना <coughs> चाहिए कि अगर यहां पर ये वैल्यू निकल कर आ रही है हंड्रेड रुपीज की और इस पर जीएसटी आता है मान लीजिए अठारह रुपए का, ये एक सौ अट्ठारह हो जाता है। एक सौ अट्ठारह को बुलाया जाता है इनवॉइस वैल्यू, इसे कहते हैं इनवॉइस वैल्यू, और सौ रुपए को कहा जाता है असेसेबल वैल्यू, यानी कि द वैल्यू जिसके ऊपर हमें जीएसटी कैलकुलेट करना होता है उस वाली वैल्यू को बोला जाता है, बंद कैसे होता है, उस वाली वैल्यू को बोला जाता है, क्या बोलते हैं मालिक, उस वाली वैल्यू को यहां पर आकर बोला जाता है ट्रांजैक्शन वैल्यू, इसे यहां पर आकर बोला जाता है। मैं इसका हवाई जहाज उड़ा दूं जरा, वरना फिर ये बीच में परेशान करेगा यार। चलो करता हूं उसको मैं। तो <clears throat> तो इसे बोलते हैं असेसेबल वैल्यू कहा जाता है। The value over and above GST will be calculated. और यही असेसेबल वैल्यू मतलब ट्रांजैक्शन वैल्यू, ट्रांजैक्शन वैल्यू का मतलब प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल जो होता है वो आपका यहां पर कंसिडर किया जाता है। ऐसे करके हमारी बात करी जाती है। ठीक, तो ये जो ट्रांजैक्शन वैल्यू है, चूंकि यही बनती है असेसेबल वैल्यू, बशर्ते कि आपकी ट्रांजैक्शन वैल्यू अवेलेबल हो और रिलायबल हो। If it is available and reliable then it will be considered as assessable value, अन्यथा हमें फिर वैल्यूएशन रूल्स की तरफ मूव करना पड़ जाएगा। ऐसे करके यहां पर बात करी जाती है। <clears throat> आगे बोलते हैं यहाँ पे, ठीक है साहब कि transaction value, but what do you mean by transaction value sir? Meaning thereby price actually paid और पेबल, प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल, एक्चुअली पेड और पेबल फॉर द गुड्स, उसे कहेंगे ट्रांजैक्शन वैल्यू। लेकिन इसके अंदर हमें कुछ एक एडजस्टमेंट भी करनी होती है और एडजस्टमेंट होती है इडियट्स वाली। इडियट्स वाली एडजस्टमेंट का मतलब है पहला आई निकल के आता है, इस आई का मतलब होता है इंसिडेंटल एक्सपेंसेस, या जो भी हमारे एसोसिएटेड एक्सपेंसेस होते हैं उनको यहां पर ऐड किया जाता है। इडियट्स I D, D का मतलब होता है discount. Basically discount always exclude किया जाएगा अगर वाकई में ये दिया गया है तो। डिस्काउंट दो तरीके का हो सकता है, एक प्री सप्लाई डिस्काउंट, दूसरा पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट। जो प्री सप्लाई डिस्काउंट है मतलब वो सप्लाई के वक्त नोन है, पता है, तो उसमें दिक्कत नहीं है। जब इनवॉइस इश्यू हो रहा होगा तो उसमें वो ऑटोमेटिकली उसका हिस्सा बन जाएगा, इनवॉइस में रिफ्लेक्ट हो जाएगा और जो भी नेट प्राइस आ रहा होगा आफ्टर डिडक्टिंग द डिस्काउंट उसके ऊपर जीएसटी कैलकुलेट कर दिया जाएगा, वही होगी ट्रांजैक्शन वैल्यू और वही बनेगी आपकी असेसेबल वैल्यू। लेकिन जो पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट होते हैं उसमें इश्यू क्या होता है कि जब इनवॉइसिंग होती है, मेन इनवॉइसिंग, तो उस समय तो हमें नहीं पता होता डिस्काउंट होगा भी या नहीं होगा। जैसे ईयर एंड डिस्काउंट या एक पर्टिकुलर माइलस्टोन जब अचीव कर लोगे तो वहां पर जाकर आपको डिस्काउंट दिया जाएगा, तो वो भविष्य में पता लगता है, अभी तो हमको यहां पर वो पता नहीं होता है। तो ऐसे वाले मामले के अंदर अब जो शुरू में जीएसटी वो तो ग्रॉस वैल्यू पर ही कैलकुलेट हो जाता है, बट भविष्य में अगर मान लीजिए पोस्ट सप्लाई को डिस्काउंट वाकई में पास ऑन होता है तो उसके लिए इस बंदे को फिर एक इक्वल अमाउंट का क्रेडिट नोट इश्यू करना होता है, बिकॉज शुरू में इनवॉइसिंग ग्रॉस वैल्यू पर हो चुकी थी। तो डिस्काउंट वैल्यू के लिए क्रेडिट नोट दिया जाएगा। क्रेडिट नोट के आधार पर इस बंदे की आउटपुट जीएसटी लायबिलिटी कम हो जाती है और सामने वाले को जब वो जीएसटीआर टू ए के अंदर रिफ्लेक्ट होगा तो वो करस्पॉन्डिंग अपना आईटीसी वहां पर कम कर लेगा, मेरी लायबिलिटी कम होगी और सामने वाले का आईटीसी कम करवा दिया जाएगा। पर ध्यान दीजिए, ये पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट का बेनिफिट यानी कि लायबिलिटी में रिडक्शन तभी संभव है जब हमारे सप्लायर और रेसिपिएंट के बीच में इसके लिए पहले से एक एग्रीमेंट हो। तो दो बातें आ गई, सप्लायर रेसिपिएंट के बीच में पोस्ट सप्लाई जैसा एक एग्रीमेंट होना चाहिए, और दूसरी बात, जब मैं मेरे जीएसटीआर वन के अंदर क्रेडिट नोट को शो कर दूं तो सामने वाली पार्टी भी क्रेडिट नोट के दम पर करस्पॉन्डिंग आईटीसी अपना रिड्यूस कर ले। अगर उसने आईटीसी रिड्यूस नहीं किया तो मैं भी मेरी लायबिलिटी को रिड्यूस नहीं कर पाऊंगा। ये आता है आपका पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट के संबंध में। <clears throat> ईडीएस ईडीआई। <coughs> आगे बात करते हैं इंटरेस्ट की। अब जो इंटरेस्ट होता है वो बेसिकली एक तो इंटरेस्ट पढ़ते हैं हम अपने एग्जम्पशन वाले पॉइंट पर आकर, वहां कहा जाता है कि भाई साहब सुनो हमारी बात, देखो <clears throat> जो आपका आ, ये इंटरेस्ट और डिस्काउंट होता है तीन चीजों पर, लोन, एडवांस और डिपॉजिट पर, तो ये तो आपका हो जाता है एग्जेम्प्ट और ये गेट नंबर पांच से ही बाहर निकाल दिया जाता है। इसके अलावा जो और टाइप के आपके इंटरेस्ट होते हैं, जैसे मान लीजिए आपने उधार माल बेच दिया, उधार सर्विस दे दी और वहां से जो कंसीडरेशन है वो डिले हो जाता है, या डेफर्ड कंसीडरेशन का इंटरेस्ट है, जैसे हायर परचेज ट्रांजैक्शन हो गई तो डेफर्ड पेमेंट का इंटरेस्ट है या डिलेड पेमेंट <clears throat> का इंटरेस्ट है, अगर ऐसा कुछ है तो ये वाला इंटरेस्ट आपका जीएसटी के दायरे में आता है। परंतु नॉर्मली क्या देखने को मिलेगा, जैसे मान लीजिए मैंने आज कोई गुड्स यहां से बेच दिया है, बिल्कुल ठीक बात है, तो आज तो इंटरेस्ट की कोई चर्चा नहीं रही होगी, एक लाख प्लस जीएसटी का मैंने अपना इनवॉइस इश्यू किया और बात खत्म कर दी। आगे चल के पता लगा कि सामने वाली पार्टी ने मेरा पैसा लेट कर दिया है और now I am eligible to charge interest from that party. अब मैं उसे इंटरेस्ट चार्ज करूंगा भविष्य में, ठीक है, दो चार छह महीने बाद में वो इंटरेस्ट का पेमेंट मुझे करेगा। अब इनवॉइसिंग तो ओरिजिनल वैल्यू का था, अब इंटरेस्ट भी रिकवर कर रहा हूं, तो अकाउंटिंग पर्पज के लिए मुझे ऑब्वियस सी बात है यहां पर एक डेबिट नोट और इश्यू करना पड़ेगा, यानी कि सप्लीमेंट्री इनवॉइस मुझे यहां पर देना पड़ जाएगा।
तो मैं बंदे को यहां से सप्लीमेंट्री इनवॉइस यानी कि डेबिट नोट इश्यू करूंगा, जिसके आधार पर मेरी लायबिलिटी बढ़ जाएगी और सामने वाले की जो आईटीसी करस्पॉन्डिंगली वो भी वहां पर बढ़ा दिया जाएगा। यानी कुल मिलाकर बात यह है कि जो इंटरेस्ट और पेनल्टी है अदर देन लोन एडवांस और डिपॉजिट वाले, वो सब आपके यहां पर जीएसटी के दायरे में आते हैं, उन पर भी आपका जीएसटी लगाया जाता है, वो भी जीएसटी आर वन में डेबिट नोट के माध्यम से शो किए जाएंगे। एंड my dear फिर वो सामने वाला भी उस पर क्रेडिट बुक करके चलेगा। अगर मान लीजिए हायर परचेज ट्रांजैक्शन है, उसमें इंस्टॉलमेंट बनती है, ठीक है, इंस्टॉलमेंट तो उसमें कैश प्राइस होता है, एक हायर परचेज प्राइस होता है। तो hire purchase price also includes interest component. तो GST calculation hire purchase price पे होगी या कैश प्राइस पे? ऑब्वियस सी बात है हायर परचेज प्राइस पर वहां कैलकुलेशन करवाई जाएगी। Is it okay? Yes sir, कोनो दिक्कत वाली बात यहां तक तो बिल्कुल भी नहीं है। शाबाश। तो डिस्काउंट के लिए क्रेडिट नोट का सहारा लिया जाता है और सामने वाला व्यक्ति आईटीसी भी रिड्यूस करता है, ये लायबिलिटी रिड्यूस करता है, लेकिन इंटरेस्ट के लिए बंदा अपनी लायबिलिटी भी चढ़ाएगा और सामने वाला अपना आईटीसी को भी चढ़ा देगा। ये भी आपके जीएसटी के दायरे में आते हैं। लेकिन टाइम ऑफ सप्लाई चैप्टर के अंदर इंटरेस्ट पेनल्टी के लिए स्पेशली बोल रखा है कि देखो, इंटरेस्ट और पेनल्टी के अगेंस्ट आपको जो भी पैसा मिला है वो पैसा इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी माना जाएगा। ध्यान से सुनिएगा, वो पैसा इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी आपका माना जाएगा और इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी मानते हुए जो भी जीएसटी का अमाउंट है वो कैलकुलेट करके आप सरकार को पे करके चलोगे। जो इंटरेस्ट और पेनल्टी का अमाउंट है इसका जो क्लासिफिकेशन जाएगा वो मेन सप्लाई के साथ जाएगा, क्योंकि ये मेन सप्लाई का ही एक पार्ट होता है, उसी का एक हिस्सा होता है, तो ये उसी के साथ में अपना निकल कर जाता है। Is it okay? Yes sir, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा, मेन सप्लाई से कनेक्ट होता है, तो जो मेन सप्लाई अगर गुड्स की थी तो ये भी आपका गुड्स का माना जाएगा, इंटरेस्ट पेनल्टी भी, इसका क्लासिफिकेशन भी वही जाएगा। जो रेट ऑफ जीएसटी इस पे था वही रेट ऑफ जीएसटी इसके ऊपर भी लगाया जाएगा। ऐसे करके यहां पर बात करी जाती है। लेकिन टाइम ऑफ सप्लाई हम मेन सप्लाई का नहीं लेके चलेंगे। जिस दिन the day on which interest और पेनल्टी एक्चुअल में रिसीव हो जाता है उस दिन का टाइम ऑफ सप्लाई यहां पर लगाया जाता है और उसी के मुताबिक due date of GST payment बनती है। पर ध्यान दीजिए, अगर आपको वो रिसीविंग की डेट से टाइम ऑफ सप्लाई लिंक कर रखा है, इसका मतलब ये हो गया कि अगर आपको ये इंटरेस्ट और पेनल्टी के अमाउंट अगर मिलते नहीं है, रिसीव नहीं होते हैं, तो फिर इस इंटरेस्ट पेनल्टी पर कोई जीएसटी कैलकुलेशन नहीं आ सकती है। तो जब जितना पैसा रिसीव होगा तब उस पैसे को, ध्यान से सुनिए, बड़े की वर्डिंग्स बोल रहा हूं, इंटरेस्ट पेनल्टी के अगेंस्ट जब जितना पैसा रिसीव होगा तब उसका टाइम ऑफ सप्लाई निकलेगा, उसको इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी मानते हुए। इस बात को हमेशा याद रखना, ठीक। तो <clears throat> E D I I I I आ गया जी अपना interest penalty, E D और ओ, ओ मतलब सप्लायर का ऑब्लिगेशन। अगर मान लीजिए यहां सप्लायर है, वो रेसिपिएंट है, और यहां ये सप्लायर का वेंडर, मतलब सप्लायर का भी एक सप्लायर बैठा हुआ पीछे, वेंडर बैठा हुआ है। तो मेरी कोई लायबिलिटी थी किसी बंदे के प्रति, जब मैंने कुछ पैसा देना था तो सोच रखा था कि आपसे पैसा आएगा तो मैं आपको दूंगा। मान लो लाख रुपए आपसे आने थे तो मैं सोचा भैया बीस एक हजार उसको देने थे तो आपसे पैसे आएंगे लाख रुपए, फिर बीस हजार उसको दूंगा। लेकिन ये आप ही के पड़ोस में रहता था दरअसल। तो मैंने आपसे कहा भैया लाख रुपए में से ना अस्सी हजार मुझे दे दियो, बीस हजार उसे पकड़ा दियो। वो ऑब्लिगेशन, वो लायबिलिटी तो मेरी थी, लायबिलिटी सप्लायर की, देना सप्लायर को था, लेकिन सप्लायर ने अपने रेसिपिएंट को बोल दिया ईज ऑफ, uh, डूइंग बिजनेस के चलते हुए कि भैया कुछ बीस हजार रुपये उसे पकड़ा दियो, बोलना मैंने भिजवाए हैं। उन्होंने कहा ठीक है जी। तो अस्सी हजार वो मुझे दे के जाएगा और बीस हजार वो उसे दे देगा कि ले भैया राजकुमार ने भिजवाए हैं, ऐसे करके। तो मुझे एक बात बताइए, सामने वाले बंदे ने मुझे कितना पेमेंट किया, अस्सी हजार या एक लाख? सर एक लाख, यानी कि उसने अस्सी हजार पेड टू मी किया और ऑन my बिहाफ किया ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज। तो कहने का मतलब यह है प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल टू सप्लायर और on behalf of the supplier, और on behalf of the supplier, वो भी यहां पर शामिल किया जाता है, वो भी आपका निश्चित तौर पर इसका पार्ट बनाया जाएगा। इडियट्स टी, टी का मतलब हो गया अदर टैक्सेस। जो टैक्सेस की हम बात करके चलते हैं कि जीएसटी और कॉम्पनसेशन सेस को छोड़कर बाकी जो भी आपके पुराने टैक्सेस हैं, लाइक सेंट्रल एक्साइज है, वैट है, सीएसटी है, कुछ एक आर्टिकल्स पे वो आज भी अपने लगाए जाते हैं, तो उनको जोड़ने के बाद जो वैल्यू आ रही होती है उस वैल्यू के ऊपर हम लोग अपना जीएसटी को कंप्यूट करके चलते हैं। मेरे बच्चा मैं आपको यहां पर यह बताना चाहता हूं, ठीक है सर जी, कैसे भला? जैसे मान लीजिए यहां पर एक वैल्यू निकल कर आ रही है टोबैको के, टोबैको की वैल्यू सौ रुपए की है, सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी आपकी निकल के आ रही है दस रुपए की, एक सौ दस रुपए हो गया, तो जीएसटी पर्पज के लिए असेसेबल वैल्यू आपकी एक सौ दस रुपए, हंड्रेड एंड टेन रुपीज काउंट यहां पर करी जाएगी। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, ठीक है जी। इडियट्स टी हो गया। <clears throat> अदर टैक्सेस, एस का मतलब है सब्सिडी। ध्यान दीजिए, सब्सिडी तभी एक्सक्लूड होगी जब तीन शर्तें पूरी हो जाती हैं। नंबर एक, सब्सिडी सप्लायर को दी गई हो, सब्सिडी सरकार ने दी हो, सरकार ने दी हो, सप्लायर को दी हो, सरकार ने दी हो, सप्लायर को दी हो, और यूनिट लिंक्ड हो, यूनिट लिंक्ड हो, वो आइडेंटिफाई किया जा सकता हो कि एक यूनिट बेचने पर इतना सब्सिडी का इफेक्ट आ रहा है, सब्सिडी की वजह से एक यूनिट का इतना प्राइस कम हो रहा है, तो वो जिसमें भी आप कमोडिटी में डील कर रहे हो उससे वो आपकी लिंक होनी चाहिए। अगर all the three conditions are satisfied only then ये जो सब्सिडी अमाउंट है ये आपका एक्सक्लूड किया जाएगा, अदरवाइज ये आपका शामिल ही रहेगा, राइट? यस सर। तो ये बात थी आपकी transaction value is equal to assessable value को लेकर। उसके बाद में फिर हम आते हैं मालिक यहां से कि transaction value is not available और नॉट <coughs> रिलायबल, तो क्या किया जाएगा। तो यहां पर वैल्यूएशन रूल्स आपके निकल के आते हैं। मेरे पास three set of valuation rules यहां पर आते हैं। हालांकि आप जानते हैं कि ब्रह्मांड में तीन ही प्रकार के वैल्यूएशन रूल्स काम करते हैं। एक होता है कंपैरेटिव मेथड, एक होता है कंप्यूटेड मेथड और एक होता है आपका बेस्ट जजमेंट करके ये सिचुएशन निकल कर आती है। तो पहले यहां पर बोला जाता है rule number 27 read with rule number 30 and 31, ऐसे फिर 28 read with rule number 30 and 31, फिर आता है rule number 29 read with rule number 30 and 31 करके आपका निकल कर ये आता है। ठीक है, यस सर।
तो ये आपका जनरल पॉइंट है यहां पर 27, बाकी 28 और 29 आपके स्पेसिफिक है। तो पहले जनरल की बात करते हैं। जनरल में बोलता है कि जब आपका कंसीडरेशन पूर्ण रूप से मनी में ना हो, मॉनेटरी फॉर्म में ना हो, या फिर कोई और कारण रहा हो, तो उस वजह से अगर ट्रांजैक्शन वैल्यू आपकी अवेलेबल नहीं हो पा रही है तो फिर हम ऐसे बात करके चलेंगे। तो इसमें रैंक वन आती है कि जो जारिया है आप उसकी वैल्यू को पकड़िएगा, उसकी ओपन मार्केट वैल्यू को पकड़िएगा। सबसे पहला मेथड होता है कंपैरेटिव मेथड, कि अगर मुझे एक कमोडिटी का प्राइस पता करना है और उसका प्राइस वाकई में नहीं पता है, विच इज नॉट अवेलेबल, तो इसके कंपेरेबल क्वांटिटी को मैं ढूंढता हूं, कंपेरेबल गुड्स को मैं ढूंढता हूं, और कंपेरेबल गुड्स को ढूंढने के बाद उसका जो ओपन मार्केट प्राइस है वो लेके चलेंगे। ठीक है, जैसे मान लीजिए मैंने <clears throat> मैंने आपको कमर्शियल कोचिंग की सर्विस दी और आपसे मैंने ड्राई क्लीनिंग की सर्विस ले ली है, तो यहां पर कंसिडरेशन मॉनेटरी फॉर्म में नहीं आया है। तो मैं मेरी सर्विस का वैल्यूएशन करने के लिए अपनी जो जा रहा है, जो मैं दे रहा हूं, अपनी सर्विस की ओपन मार्केट वैल्यू देखूं, या जो बदले में मेरे पास में आई है मैं उसकी मार्केट वैल्यू देखूं। जी नहीं, जो पहली प्रयास है मेरा, पहली पसंद यानी कमला पसंद, पहली जो पसंद है यहां पर आकर, तो पहली पसंद के मुताबिक हम देखेंगे कि जो जारिया है, जो जा रहा है, जो जा रहा है, जिसको मैं सप्लाई कर रहा हूं, इसका ओपन मार्केट प्राइस क्या है वो बताइए। अगर मान लीजिए ये आपका अवेलेबल नहीं है तो मेरी दूसरी चॉइस क्या होगी कि जो आर्या है, जो आर्या है, जो भी इन काइंड कुछ आ रहा हो या इन फॉर्म ऑफ सर्विस कुछ आ रहा हो या फिर साथ में कुछ मनी भी हो, तो उसको एग्रीगेट कर लीजिए, जो आ रहा है उसको टोटल करके वो मैं यहां पर इसकी वैल्यू बना दूंगा। अगर इसकी भी वैल्यू नहीं पता है तो फिर तीसरा एलिमेंट आता है जो खड़ा खड़ा मुस्कुरा रहा है। खड़ा खड़ा मुस्कुरा रहा मतलब कोई थर्ड पार्टी, मतलब कोई लाइक सिमिलर, ना जारिया है की वैल्यू ना आरिया है की ओपन मार्केट वैल्यू, बल्कि एक सिमिलर जो कमोडिटी है उसकी वैल्यू को हम यहां पर उठाते हैं, उसका जो ओपन मार्केट प्राइस है उसको कंसिडर किया जाएगा वैसे करके। तो हम रैंक वन के मुताबिक जो जारिया है या जो आरिया है या जो खड़ा खड़ा मुस्कुरा रिया है, इनकी बात करके चलेंगे, लेकिन क्रम में करके चलेंगे, क्रम बना के चलना पड़ेगा। Open market value of such supply मतलब व्हाट यू आर सप्लाई, और ये आ गया अपना आरिया है, एंड uh, उसके बाद open market value of similar supply जो खड़ा खड़ा मुस्कुरा रिया है। अगर ये सब भी संभव ना हो तो फिर आप रैंक नंबर दो पर आ जाते हैं, जहां पर 110% ऑफ कॉस्ट है और <coughs> और आपका um, 110% ऑफ कॉस्ट, कॉस्ट क्या, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, अगर मैन्युफैक्चरर के एंगल से बात कर रहे हो, अगर ट्रेडर के लिए बोल रहे हो तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जिसने उसने परचेज किया है, और एक सर्विस प्रोवाइडर के एंगल से बात कर रहे हो तो कॉस्ट ऑफ प्रोविजनिंग और rendering of services will be considered as assessable value at this moment, right sir. और अगर ये भी संभव ना हो तो फिर बेस्ट जजमेंट जो तुमको हो पसंद वही बात यहां पर करके चलेंगे। अगला आता है rule number 28, read with rule number 30 and 31 करके आपके यहां पर आते हैं। इसमें बताया जाता है रैंक वन पर, रैंक वन पर बोलते हैं कि देखिए ये लगता कब है, जब ट्रांजैक्शन अपनों के बीच में हो रही हो। अपने कौन है, अपने कौन है, ट्रांजैक्शन बिटवीन डीम्ड डिस्टिंक्ट और रिलेटेड पर्सन। डीम्ड डिस्टिंक्ट कहते किसे हैं, जिनके बीच में एक बॉर्डर आ जाता है। जैसे मिस्टर एक्स है और मिस्टर एक्स का जो कारोबार है वो दो अलग अलग स्टेट में है, दो अलग अलग यूटी में है, या एक स्टेट और एक इसमें, या एक कंट्री या दूसरे कंट्री में, मतलब बीच में एक बॉर्डर आ रहा है किसी भी तरीके का, और एक ही व्यक्ति के दो अलग अलग कारोबार हैं, तो एक दूसरे के लिए डीम्ड डिस्टिंक्ट कहे जाएंगे। मोरओवर अगर ये सेम स्टेट के अंदर भी है, मान लो यूपी में ही है, लेकिन दोनों के बीच में रजिस्ट्रेशन का पर्दा पड़ा हुआ है, इसका रजिस्ट्रेशन अलग है, इसका अलग है, इनको तब भी हम यहां पर डीम्ड डिस्टिंक्ट मानकर चलते हैं। तो ट्रांजैक्शन जब अपनों के बीच में हो, रिलेटेड पार्टी में या डीम्ड डिस्टिंक्ट में होती है, अपनों के बीच में होती है, तो हम जानते हैं कि वो भले ही एफओसी क्यों ना हो, उसके बावजूद भी उसे सप्लाई बनाया जाता है। ये बात तो हम भली और भांति अच्छे से जानते हैं, मालिक करे। ठीक है जी, फिर आगे क्या, तो इसमें पहला पॉइंट ये आता है कि जब अपनों के बीच में है तो बेसिकली हमें ये तो पता है कि यहां सप्लायर से जीएसटी जाएगा और रेसिपिएंट अपनी किताबों में क्रेडिट बुक कर लेगा। तो इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही थी कि पुराने समय के अंदर जब ये स्टॉक ट्रांसफर वगैरह अपनों के बीच में हुआ करता था तो चूंकि सेल तो होती नहीं थी, हाँ मैन्युफैक्चरिंग करके दूसरे को अपने को स्टॉक ट्रांसफर कर दिया तो उसमें सिर्फ सेंट्रल एक्साइज ड्यूटी का ही लोड आया करता था। लेकिन अब अब चूंकि स्टॉक ट्रांसफर आज भी सप्लाई बनाया जाता है तो इसके ऊपर जीएसटी का लोड आएगा। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ है कि सुनिए जरा, अब जो जीएसटी के जो रेट सेट किए गए हैं वो by keeping in mind the rate of central excise duty plus VAT, इन दोनों रेट को मर्ज करके जीएसटी का रेट तय किया गया। जैसे मान लीजिए पुराने समय के अंदर एक्साइज ड्यूटी का रेट 14% था, वैट का 14% था, तो 28% का था। तो आज वो चीज जीएसटी के 28% के अंदर कैटेगराइज करी जाती है। तो पुराने समय के अंदर अगर एक्साइज ड्यूटी का रेट 14% था तो 14% का लोड ही आ रहा था और सामने वाले को उसका क्रेडिट मिल जाया करता था, राइट। आज वही चीज 28% से लगेगी और सामने वाले को आईटीसी भी मिल जाएगा। ठीक है, आज भी वैसे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम यहां पर निकल के आती है कि क्रेडिट के रूप में पैसा ज्यादा ब्लॉक रहेगा। पहले सिर्फ चौदह रुपए ही क्रेडिट के रूप में ब्लॉक रहते थे कुछ समय के लिए, लेकिन अब वही अट्ठाईस रुपए ब्लॉक हो जाएंगे क्रेडिट के रूप में, जिसकी वजह से जो व्यक्ति है उसके वर्किंग कैपिटल में दिक्कत आएगी, जिसके लिए उसे शॉर्ट टर्म लोन वगैरह लेने पड़ेंगे। तो उन्होंने कहा कि भाई साहब इससे बढ़िया तो पुराना सिस्टम था जहां पर ब्लॉकेज हमारी कम होती थी। माना कि वो कॉस्ट का पार्ट नहीं बनेगा because stock transfer में सामने वाले को आईटीसी मिल जाता है, तो कॉस्ट का पार्ट तो कभी बनेगा नहीं वो। लेकिन जो आईटीसी के रूप में पैसा ब्लॉकेज था वो पहले के मुकाबले यहां पर बढ़ गया। तो सरकार से इसका निदान मांगा गया, जीएसटी काउंसिल ने अपने एक सोल्यूशन बनाकर भेजा और जो कि यहां आपके सामने आ गया कि देखिए अगर स्टॉक ट्रांसफर अपनों के बीच में हो रहा है, ट्रांजैक्शन अपनों के बीच में हो रही है और सामने वाला जो अपना है वो बी टू बी ट्रांजैक्शन है, या ये कहूं कि वो आईटीसी ले पाएगा, अगर वो आईटीसी ले पाएगा तो सरकार ये जानती कि जहां पर सामने वाले व्यक्ति को आईटीसी मिल जाता है वास्तविकता में वहां पर गवर्नमेंट को कुछ मिलता ही नहीं है। सत्यता तो यही है कि वहां गवर्नमेंट को कुछ भी मिलता नहीं है, क्योंकि जितना मान लो अगर 100 करोड़ रुपए भी सप्लायर ने दिए तो रेसिपिएंट 100 करोड़ का क्रेडिट ले लेगा और वहां सरकार को एक धेले की आमदनी नहीं होगी। तो इस चक्कर में उन्होंने कहा कि एक फॉर्मूला बनाकर दे दिया, क्योंकि लोग कह रहे थे कि वर्किंग कैपिटल में पैसा ज्यादा ब्लॉक हो रहा है, तो गवर्नमेंट ने शानदार सोल्यूशन बना के दिया कि अगर रेसिपिएंट फुल आईटीसी बुक करने के लिए एलिजिबल है, फुल आईटीसी बुक करने के लिए एलिजिबल है, तो आप जो मर्जी वैल्यू डिक्लेयर कर लो उसी को हम ओपन मार्केट वैल्यू मान लेंगे। तो मन मर्जी वैल्यू आप यहां पर ले सकते हो। स्टॉक ट्रांसफर जब डीम डिस्ट्रिक्ट के बीच में बात की जा रही हो तो value as per your choice, whatever the value you will declare, वो आप चाहे एक रुपए बताओगे तो यहां भी सरकार को कुछ नहीं मिलने वाला, because आप एक रुपए के ऊपर जीएसटी भरोगे, सामने वाला आपका एक रुपए का जो जीएसटी गया उसका क्रेडिट ले लेगा, तो सरकार को यहां भी कुछ नहीं मिला। आप चाहे वैल्यू 1000 करोड़ लिख दो, 1000 करोड़ पे सरकार को जीएसटी जाएगा, लेकिन सामने वाला क्रेडिट बुक कर लेगा, तो वास्तव में अभी भी सरकार को कुछ नहीं मिला। तो सरकार ने कहा कि अगर सामने वाला आईटीसी ले पा रहा है, B to B transaction ITC ले पा रहा है, तो अब जो मर्जी वैल्यू कर देना, क्योंकि अब कम करो या ज्यादा करो हमें तो वास्तव में कुछ मिलने वाला है नहीं, लेकिन आपकी समस्या का समाधान यहां जरूर आपको मिल जाएगा। तो ऐसा यहां पर बोल दिया गया है। उसके बाद आगे एक ऑप्शनल तरीका इन्होंने और भी दिया है कि देखो आप कर क्या रहे हो, आप ये कर रहे हो <laughs> कि यहां पर आकर ये सप्लायर है और ये आपका रेसिपिएंट है, राइट। तो यहां पर ये जो ट्रांजैक्शन हुई पहली, तो यहां की जो ट्रांजैक्शन वैल्यू है, जो प्राइस वन है बेसिकली, ये आपका रिलायबल नहीं था। तो एक काम किया हमने यहां पर आकर कि भाई हमने आगे झांक कर देखा कि आगे चल के देखो ये जो ये जो व्यक्ति, ये भी तो उसकी ट्रांजैक्शन टू करेगा ना, यहां पर आकर इसका प्राइस टू निकल के आएगा। तो जिस प्राइस पर इसने आगे बेचा है किसी और व्यक्ति को, तो वो देख लीजिए कितने में बेचा है, तो इस प्राइस को बेस बनाया जा सकता है नहीं। इसको बेस बनाने के लिए क्या जरूरी है, पहली बात तो ये कि अगर मान लीजिए यहां से फैब्रिक सप्लाई किया जाता है, अगर यहां से फैब्रिक सप्लाई किया जाता है तो सामने भी फैब्रिक ही आपका सेल होना चाहिए। चूंकि आप इसके प्राइस को बेस बना रहे हो यहां वैल्यूएशन करने के लिए, तो ये सेम चीज होनी चाहिए। ऐसा तो नहीं कि आपने यहां फैब्रिक रिमूव कर दिया और अगली वाली फैक्ट्री में जाकर वो रेडीमेड गारमेंट बना के बेचा जा रहा है, तो रेडीमेड गारमेंट का तो प्राइस में नहीं कंसिडर कर सकता ना फैब्रिक का वैल्यूएशन करने के लिए, है ना। तो इसलिए सेम गुड्स आपका होना चाहिए। दूसरा, आप इस प्राइस टू को बेस यहां पर बना रहे हो तो ये जो ट्रांजैक्शन हो रही है ये एक अनरिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन आपकी होनी चाहिए, यूआरपी ट्रांजैक्शन आपकी होनी चाहिए, ठीक। तीसरी बात, चूंकि आपको यहां पर वैल्यू इस पॉइंट पर चाहिए, लेकिन अगली इस प्राइस टू के अंदर तो अगले वाले का यहां पर जो प्रॉफिट एलिमेंट है वो भी जुड़ा हुआ होगा ना इस बंदे का, तो उसको घटाने के लिए 10% का उन्होंने मार्जिन ले लिया और कहा कि ये जो प्राइस आ रहा है P2, इस P2 का 90% जो भी आएगा उसको यहां पर हम रख देंगे और उसके आधार पर इसका वैल्यूएशन कर दिया जाएगा। लेकिन ध्यान दीजिए, क्या ये सर्विस सेक्टर में अप्लाई हो पाएगा? The answer is no, ये सर्विस सेक्टर में अप्लाई नहीं हो पाएगा, क्योंकि सर्विस में ऐसा नहीं होता कि इसने यहां से सर्विस दी, उसने प्रॉफिट लगा के सर्विस को आगे बेच दिया, वैसी वाली बात निकल के नहीं आती है। So this formula of 90% will not be applicable in case of service sector. तो ध्यान दीजिए हमारे पास क्या हुआ था, जब हम कॉस्ट लेकर आ रहे होते हैं, जब हम पीछे से कैलकुलेशन करके ला रहे होते हैं, तो हम कॉस्ट में अपना प्रॉफिट एलिमेंट 10% जोड़ देते हैं और इसलिए बोल देते हैं कॉस्ट का 110%। जब वैल्यू आगे से लेकर आ रहे हैं जिसमें अगले वाले का प्रॉफिट एलिमेंट भी शामिल है, तो हम उसका 90% लेकर चलते हैं। आगे से अगली स्टेज से उठाई है तो 90% ऑफ प्राइस टू, पीछे से उठा के ला रहे हैं तो प्रॉफिट एलिमेंट खुद के लिए चढ़ाना पड़ेगा, खुद का प्रॉफिट एलिमेंट, और वो 110% यहां पर आ जाता है। ध्यान दीजिए, बड़ी बात बोलने के लिए जा रहा हूं, जो 90% वाली ये बात है ये आपकी सर्विस सेक्टर के लिए लागू नहीं होती है, नेवर एवर। और जो 110% वाली बात है ये आपके सर्विस सेक्टर के लिए ऑप्शनल है, आप चाहो तो लगाओ, चाहो तो मत लगाओ, ये आपकी चॉइस है, आपके ऊपर कोई कंपल्शन नहीं है, क्योंकि सर्विस सेक्टर में कॉस्ट को कंप्यूट करना इतना आसान काम नहीं होता है, इतना आसान काम नहीं होता है कि पर यूनिट कॉस्ट की कैलकुलेशन वहां पर करी जा सके। तो 90% वाली बात सर्विस सेक्टर के लिए है ही नहीं, और 110% वाली बात सर्विस सेक्टर के लिए ऑप्शनल यहां पर रखी जाती है। तो वैसे करके हमारी बात यहां पर आ जाती है। तो बोलते हैं ये आपका रैंक टू ऑप्शनल दी गई थी 90% वाली, लेकिन ये सिर्फ गुड्स के लिए है, ये सिर्फ गुड्स के लिए है कि सेल ऑफ सेम गुड्स हो, अनरिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन हो, तो जो गुड्स का 90% ऑफ प्राइस टू है उसे यहां पर असेसेबल वैल्यू बना दिया जाएगा। ठीक है जी, तो पहला पॉइंट आया मन मर्जी का, लेकिन वो तब जब सामने वाला आईटीसी ले पा रहा हो। दूसरा ये ऑप्शनल दिया प्राइस टू का 90%, और तीसरा तो वही अपना वो वहां से कॉपी पेस्ट करके डाल दिया है कि जो जारिया है उसकी वैल्यू या जो आरिया है उसकी वैल्यू, खड़ा खड़ा मुस्कुरा रिया है उसकी वैल्यू, नहीं तो फिर कॉस्ट और फिर अपना बेस्ट जजमेंट, बाकी सारा का सारा कॉपी पेस्ट कर दिया है आपके पहले वाले इस सिस्टम से, रूल 27 से आपका कॉपी पेस्ट कर दिया गया है। लेकिन इसमें एक पॉइंट नहीं है जो आरिया है उसकी वैल्यू, वो इसलिए नहीं है यहां पर आकर <clears throat> वो इसलिए नहीं है यहां पर आकर क्योंकि यहां जो ट्रांजैक्शन हो रही है वो अपनों के बीच में हो रही है और अपने प्रैक्टिकली एफओसी ट्रांजैक्शन होती तो सामने से कुछ आ ही नहीं रहा होता है, इसलिए यहां पर इसको ऐड करने की आवश्यकता नहीं है। तो बाकी रैंक थ्री पे क्या है, जो जारिया है उसकी वैल्यू, जो आ रहा नहीं, ये नहीं, जो खड़ा खड़ा मुस्कुरा रहा है उसकी वैल्यू, कॉस्ट और फिर अपना बेस्ट जजमेंट। तो तीन आगे, पहला पॉइंट आ गया, अगर सामने वाला आईटीसी ले सकता है तो वैसे वाले मामले में मन मर्जी वैल्यू उठा लीजिए क्योंकि ट्रांजैक्शन अपनों के बीच में है। नंबर दो ऑप्शनल वैल्यू, 90% ऑफ प्राइस टू आप उठा सकते हैं, बशर्ते कि सेम गुड्स आपका आगे सेल किया जा रहा हो टू अनरिलेटेड पार्टी, और ये सिर्फ गुड्स के लिए है, सर्विस के लिए 90% वाली बात एप्लीकेबल नहीं होती है। और उसके बाद में आता है आपका rank 3, open market value of जो जारिया है और या फिर जो खड़ा खड़ा मुस्कुरा रिया उसके ऊपर मार्केट वैल्यू, उसके बाद कॉस्ट या फिर बेस्ट जजमेंट की बात अपनी करके हम चलते हैं, क्योंकि तीसरा पॉइंट तो कॉपी पेस्ट है आपका यहीं से, ठीक है। उसके बाद में यहां पर आइए, ये आपका, अ, 29, ये लगता है जब आपकी प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में ट्रांजैक्शंस हो रही होती हैं तो वहां पर आकर इसकी बात हम मालिक करके चलते हैं, <clears throat> तब जाकर इसकी बातें यहां पर करी जाती हैं जब प्रिंसिपल और एजेंट के बीच में चर्चाएं आपकी हो रही होती हैं, वैसे करके बात करी जाती है, ठीक है जी। Yes sir, yes sir, yes sir, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा जी, तो यहां पर आकर जो ऑप्शनल मेथड है 90% वाला वो तो रख ही दिया है कि प्रिंसिपल से एजेंट को माल जा रहा है या एजेंट से प्रिंसिपल को माल जा रहा है, तो जितने में एजेंट आगे बेच रहा है उसका 90% उठा के आप यहां पे रख सकते हैं। तो वो जो ऑप्शनल था वो कॉपी पेस्ट यहां पे कर दिया गया है। बेसिकली देखा जाए तो यहां सिर्फ मनमर्जी वाला ऑप्शन नहीं है, बाकी सारा का सारा रूल 28 से कॉपीड है। मनमर्जी वाले ऑप्शन को छोड़कर ये ऑप्शनल आ गया। उसके बाद ओपन मार्केट वैल्यू ऑफ जो जारिया है उसकी वैल्यू या फिर सिमिलर गुड्स की वैल्यू 110% ऑफ कॉस्ट और बेस्ट जजमेंट, ऐसे करके हम बात करके चलते हैं मालिक। और 110% ऑफ कॉस्ट का मतलब फॉर मैन्युफैक्चरर के लिए कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, ट्रेडर के लिए कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और सर्विस प्रोवाइडर के लिए चीज अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोविजनिंग सर्विस, लेकिन उसके लिए ये ऑप्शनल यहां पर रखवाया जाता है। फिर से बता दूं, 90% वाली बात जो बात है ये सर्विस प्रोवाइडर के लिए है ही नहीं, और जो 110% वाली बात है ना मालिक, वो आपके बेसिकली जो सर्विस प्रोवाइडर है उसके लिए ऑप्शनल यहां पे रखवाई जाती है कि आप ठीक है सर्विस वाले आप लगाओ तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं। क्या आप इनको फिर से एक बार बोल सकते हो? यस, मैं बोल सकता हूं। रूल नंबर 27 ये एक जनरल प्रोविजन है जहां पर बात करते हैं सबसे पहले जो जारिया है या जो आरिया है उसकी वैल्यू, या खड़ा खड़ा मुस्कुरारिया उसकी वैल्यू उठा लीजिए। अगर ये सब नहीं है तो 110% ऑफ कॉस्ट और ये 110% ऑफ कॉस्ट ये सर्विस वाले के लिए ऑप्शनल है, और या फिर बेस्ट जजमेंट की बात करेंगे। दूसरे में आइए, जब हम अपनों के बीच में ट्रांजैक्शन की बात कर रहे होते हैं तो वहां पर सबसे पहले आता है जो भी मन मर्जी वैल्यू आप बताओगे वो यहां पर कंसिडर करके चलेंगे, बशर्ते कि सामने वाले को पूरा का पूरा आईटीसी मिल रहा हो, क्योंकि सामने वाले को आईटीसी मिल रहा होता है तो वहां वास्तव में हमें कोई आमदनी नहीं हो रही है, तो, तो आप जो मर्जी वैल्यू बताएंगे हम उसको यहां पर आकर पकड़ लेंगे। उसके बाद में अगला पॉइंट आता है, यहां पर <coughs> निकाल कर देता है वो कि लाइक ऑप्शनल मेथड एक निकाल कर दिया कि आप ऐसा भी कर सकते हो, 90% ऑफ प्राइस टू ले सकते हो, लेकिन ये सिर्फ गुड्स के लिए है। दूसरी बात, सेम गुड्स आपका आगे बेचा जाना चाहिए और वो भी अनरिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन होनी चाहिए, जो ट्रांजैक्शन नंबर 2 है, तो ही हम यहां पर आकर अपनी बात कर सकते हैं, प्राइस टू यहां पर कंसिडर किया जा सकता है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, ठीक है। अगर ये भी संभव ना हो तो जो जारिया है उसकी वैल्यू या जो खड़ा खड़ा मुस्कुरारिया है उसकी वैल्यू है ना, और वो लेके चलेंगे। उसके बाद फिर 110% ऑफ कॉस्ट और फिर बेस्ट जजमेंट की बात करके हम चलते हैं। उसके बाद में प्रिंसिपल एजेंट वो सेम है बिल्कुल, रूल 28 से कॉपीड है।
बट वो मनमर्जी वाला ऑप्शन नहीं है। एक तो वो ऑप्शनल मेथड आ गया 90% ऑफ प्राइस टू रैंक वन पे, उसके बाद में फिर वही जो जारिया है खड़ा खड़ा मुस्कुरा रिया 110% ऑफ कॉस्ट, और उसके बाद में फिर अपना बेस्ट जजमेंट की बात करी जाती है। रूल नंबर 31 आता है, value in case of lottery operated by government and non government. Basically lottery के संबंध में जीएसटी का रेट 28% का लिया जाता है। यहां पर बस एक बात बताने का प्रयास किया गया है कि लॉटरी पे जीएसटी का रेट 28% का। दूसरा, जो भी लॉटरी का टिकट वैल्यू होती है, लॉटरी की जो टिकट वैल्यू होती है या उसका जो नोटिफाइड प्राइस है, टिकट वैल्यू और नोटिफाइड प्राइस जो भी दोनों में अधिक होता है उसे बेस बनाते हैं और वो जो प्राइस होगा वो आपका इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी लिया जाएगा। लॉटरी का जो टिकट जिस पर लिखा होता है, फेस वैल्यू जो उसकी लिखी हुई है, that shall be considered as inclusive of GST. मतलब जितने में टिकट बेचा गया, चाहे फेस वैल्यू पे बेचा गया, चाहे नोटिफाइड वैल्यू पे बेचा गया अपना कम या ज्यादा पे, विच एवर इज हायर, जो भी अपना निकल के आ रहा है जिस पे आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो, तो वो बेसिकली आपका जो प्राइस है वो इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी माना जाएगा। और जहां पर प्राइस इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी होते हैं तो वहां पे फॉर्मूला लगता है असेसेबल वैल्यू निकालने के लिए 100 बटा एक सौ अट्ठाईस, और अगर सीधा जीएसटी निकालना है तो 28 बटा एक सौ अट्ठाईस फॉर्मूला लगाया जाएगा, क्योंकि लॉटरी के संबंध में चाहे वो गवर्नमेंट के द्वारा ऑपरेट की जा रही हो या गवर्नमेंट के द्वारा ऑथराइज्ड किसी दूसरे बंदे के द्वारा ऑपरेट की जा रही हो, वहां पर आपका जीएसटी का रेट 28% ही लिया जाता है दोनों वाले मामले के अंदर। वैसी वाली बात यहां पे कही जाती है। उसके बाद में आते हैं आपके रूल नंबर 32, ये निकल कर आता है। रूल नंबर 32 के अंदर फॉरेक्स डीलिंग की बात करी जाती है मालिक, और फॉरेक्स डीलिंग के अंदर दो मेथड्स बेसिकली यहां पर आपके बताए जाते हैं, जिसमें दो मेथड कौन कौन से मैं आपको बताना चाहता हूं। नंबर एक, ये दोनों के दोनों मेथड ऑप्शनल हैं। आप चाहो तो एक्चुअल जो मार्जिन बनता है फॉरेक्स के संबंध में आप उस पर अपना जीएसटी भर सकते हैं, ये बात बताई जाती है। और दूसरी बात ये बताई जाती है, हालांकि फॉरेक्स का डिस्कशन पूरा आगे दे रखा है यहाँ पे आपका, ये सारे एग्जाम्पल सारा कुछ मैंने करके बता रखा है, यहाँ पे पूरा एग्जाम्पल दे दे के समझा रखा है पूरा। फॉरेक्स की जब यहाँ पे बात करते हैं तो पूरी लिंकेज के साथ फॉरेक्स को मैंने यहाँ पर आपको समझाया है। ये इसकी लिंकेज आ गई, मनी है, सप्लाई है, ओरिजिन क्या, डेस्टिनेशन क्या, और जब अपनों के बीच में हो, फॉरेक्स डीलर या बैंक के बीच में हो तो जीएसटी नहीं लगता है। जहां तक सवाल है कंपटीशन का, तो कंपटीशन में ऑप्शन आता है आपका ए। देखिए रूल नंबर 32 के अंदर जो भी बातें दी गई हैं सारी की सारी आपकी ऑप्शनल है। आप चाहे तो इन बातों को फॉलो करें, अदरवाइज जो आपका एक्चुअल मार्जिन बनता है आप उसके ऊपर जीएसटी का पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन ए के अंदर आपको यहां पर यह बताया जा रहा है कि भाई साहब बात सुनो हमारी, अगर आपकी ट्रांजैक्शन में इंडियन रुपीज इन्वॉल्व है, चाहे आप करेंसी बेच रहे हो चाहे खरीद रहे हो, हमें फर्क नहीं पड़ता, ये बताइए क्या उसमें इंडियन रुपीज इन्वॉल्व है या नहीं। अगर इंडियन रुपीज इन्वॉल्व है तो उसको कंपेयर कीजिए आरबीआई रेफरेंस रेट से।
आरबीआई रेफरेंस रेट से कंपेयर करने के बाद जो भी डिफरेंस निकल के आ रहा है उस डिफरेंस में टोटल नंबर ऑफ यूनिट की मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका डीम्ड कमीशन तैयार है, उसके ऊपर आपका जीएसटी कंप्यूट करवा दिया जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए आरबीआई का रेफरेंस रेट अवेलेबल नहीं है तो क्या करोगे? तो जो भी आपकी ट्रांजैक्शन वैल्यू है, चाहे वो खरीदने की चाहे बेचने की है, आप उसमें वन परसेंट की मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका पर यूनिट डीम्ड मार्जिन निकल के आ जाएगा। उसके बाद फिर आप टोटल नंबर ऑफ यूनिट की मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका टोटल डीम्ड कमीशन वहां पर निकल कर आ जाता है। उसके बाद मान लीजिए दोनों के दोनों करेंसी आपकी फॉरेन करेंसी है, डॉलर के बदले पाउंड का कन्वर्जन यहां पे करवाया जा रहा है। In such a case, what will happen, because both the currencies are in foreign currency. Now, first of all, convert both the currencies into Indian rupees with the help of RBI reference rate. Now, both the currencies are converted into Indian rupees. Now, take lower out of, uh, both, whichever is lower, that will be considered as final value, and one percent of that value will be considered as a deemed commission for this purpose. वो एक परसेंट यहाँ पर डीम्ड कमीशन के रूप में कंसीडर कर लिया जाएगा। तो या तो आप आपका जो एक्चुअल कमीशन बनता है उस पर जीएसटी भर दीजिए, या फिर यहाँ पर जो डीम्ड कमीशन हम आपको बता रहे हैं उसके हिसाब से अभी आप अपना कमीशन, अपना जीएसटी भर सकते हैं, वैसी वाली बात। लेकिन अगर आपको ऑप्शन वन पसंद ना आए तो आप ऑप्शन बी पर आ सकते हैं। ऑप्शन बी क्या बोलता है कि ध्यान दीजिए, ऑप्शन बी के अंदर एक बड़ी बात तो यह है कि यहां पर पर ट्रांजैक्शन, यहां पर पर ट्रांजैक्शन कम से कम वैल्यू दो सौ पचास से लेकर साठ हजार के बीच में होनी चाहिए। कम से कम दो सौ पचास और मैक्स टू मैक्स पर ट्रांजैक्शन जो डीम्ड कमीशन का अमाउंट होगा ना, वो इस रेंज के बियॉन्ड नहीं जा सकता। ये डीम्ड कमीशन का अमाउंट कम से कम ढाई सौ होगा पर ट्रांजैक्शन और मैक्स टू मैक्स पर ट्रांजैक्शन साठ हजार तक जा सकता है, इससे ऊपर या नीचे नहीं जाएगा। अगर आपकी ट्रांजैक्शन है यहां पर एक लाख तक की ट्रांजैक्शन है तो उसमें क्या करते हैं कि जो भी आपका ट्रांजैक्शन वैल्यू है मल्टीप्लाइड बाई वन परसेंट, ठीक है, तो जो भी आएगा वो आपका डीम्ड कमीशन है। But remember this amount can not be below rupees two fifty. जैसे मान लीजिए आपका दस हजार का अमाउंट बनता था तो दस हजार का जो एक परसेंट निकल के आता है वो मात्र सौ रुपए निकल के आएगा, तो सौ रुपए डीम्ड कमीशन। लेकिन deemed commission can not below two fifty rupees, तो यहां पर सौ रुपए और two fifty whichever is higher वो आपका यहां पर आ जाएगा, राइट। उसके बाद में बोलते हैं कि अगर मान लीजिए ट्रांजैक्शन आपकी एक लाख से ऊपर की लेकिन दस लाख तक की ट्रांजैक्शन है तो फिर आप उसमें क्या करके चलेंगे, जरा उसके बारे में भी आप हमें बतला दीजिएगा। तो उसमें बोलते हैं कि भाई साहब सुनो, <clears throat> इसमें एक हजार तो हमने फिक्स कर दिया, एक हजार फिक्स कर दिया पहले वाले एक लाख के, इस पहले दस लाख में से जो पहले वाला बॉटम का एक लाख है उसके लिए एक लाख का वन परसेंट एक हजार वो फिक्स हो जाता है। उसके बाद बाकी जो बचेगा एक लाख से जो ऊपर वाला बचेगा उस पर पॉइंट फाइव परसेंट की मल्टीप्लाई हम कर देंगे, तो पॉइंट फाइव मल्टीप्लाइड बाई एस है। जैसे मान के चलिए अगर टोटल ट्रांजैक्शन आपकी सात लाख रुपए की बनती थी तो यहां पर इसमें से जो पहला वाला एक लाख है उसके लिए तो एक हजार यहां पर फिक्स कर दिया गया, जो अगला वाला छह लाख बचेगा छह लाख का पॉइंट फाइव परसेंट करेंगे तो आपका यहां पर जो भी है वो निकल के आ जाएगा। तो छह लाख का पॉइंट फाइव करके चलेंगे तो शायद तीन हजार के आसपास निकल के आएगा, तो टोटल वैल्यू आपकी चार हजार रुपए यहां पर हो जाएगी वैसे करके जो भी है।
दस लाख से ऊपर के अगर ट्रांजैक्शन है तो आप क्या करके चलोगे, तो वहाँ बोलते हैं कि भाई सुनो, पहले दस लाख के लिए आप फिक्स कीजिए। पहले दस लाख में कैसे करेंगे, तो पहले दस लाख में भी पहला एक लाख और अगला नौ लाख। तो पहले एक लाख के लिए तो आपका एक हजार रुपए वो आ जाता है, अगला जो नौ लाख है उसके लिए आपका यहाँ पर ये पैंतालीस सौ रुपए आ जाता है। तो पहले दस लाख के लिए बेसिकली आपका पांच हजार पांच सौ ये आ जाता है। उसके बाद जो ऊपर वैल्यू है, जैसे मान लो वैल्यू आपकी यहाँ पर सपोज करो बारह लाख या पंद्रह लाख रुपए की थी, तो अगला वाला दस लाख से ऊपर वाला जो है उसमें मल्टीप्लाई करेंगे, पॉइंट वन परसेंट की मल्टीप्लाई करेंगे। But remember the per transaction deemed commission can not exceed the amount of sixty thousand rupees. अगर मान लीजिए पर ट्रांजैक्शन आपका सत्तर हजार रुपए निकल के आ रहा है, तो which ever is lower हम उसे यहां पर डीम्ड कमीशन रख के चलेंगे, उसके हिसाब से आपकी जीएसटी कैलकुलेशन करी जाएगी। तो इस प्रकार से <clears throat> पहले में है एक परसेंट, यहां पर आपका एक परसेंट है, यहां पर आपका आधा परसेंट और यहां पर आपका point one percent, point zero one percent अपना निकल कर आता है। एक लाख, दस लाख और दस लाख से ऊपर की बात, ऐसे करके स्लैब आपके यहां पर दिए जाते हैं। जो भी आपका पीरियड है, लॉक इन पीरियड आपका वन ईयर रहेगा। जो भी आप ऑप्ट करोगे सेम फाइनेंशियल ईयर में आप उसे चेंज नहीं कर सकते, अगले साल चाहो तो आप उसे चेंज यहां पर कर सकते हो। इसी के अंदर अगला पॉइंट आता है एयर ट्रैवल एजेंट का। तो एयर ट्रैवल एजेंट के अंदर जो कमीशन एजेंट होता है बेसिकली वो कमीशन एजेंट अपना जो उनका एक्चुअल मार्जिन है उसे एक्चुअल मार्जिन के ऊपर वो जीएसटी का पेमेंट कर सकते हैं विदाउट एनी डाउट। लेकिन अगर वो नॉर्मली क्या होता है, वो क्लाइंट से छिपाने का प्रयास करते हैं कि क्लाइंट को ना पता लगे कि एक्चुअल में वो कितना कमीशन कमा रहे हैं, क्योंकि अगली बार फिर क्लाइंट नहीं आएगा। अगर मुझे पता लगता है कि मेरे एजेंट ने मेरे एक मात्र टिकट बुक कराने के एक हजार रुपए कमा लिए हैं, तो शायद मैं अगली बार उसके पास नहीं जाऊंगा, क्योंकि फिर मैं अपने आप ही खुद अपना टिकट बुक करा लूंगा कि भाई साहब जरा सी देर लगती टिकट बुक कराने में और ऐसा मेरी जेब से हजार रुपए इस तरह से चले गए। तो वो नहीं चाहते कि उनका एक्चुअल मार्जिन यहां पर पता लगे, <clears throat> client को पता लगे, तो इसलिए वो डीम्ड मार्जिन, डीम्ड कमीशन के आधार पर जीएसटी का पेमेंट करते हैं। सरकार ने कहा कि ठीक है, अगर आपकी डोमेस्टिक फ्लाइट की टिकट बुक करा रहे हो तो five percent of basic fare, five percent of basic fare का हम आपका डीम्ड कमीशन मान के चलेंगे। अगर इंटरनेशनल फ्लाइट है तो टेन परसेंट ऑफ जो बेसिक फेयर है उसका हम यहां पर लेके चलेंगे। बेसिक फेयर का मतलब क्या होता है? बेसिक मतलब बेस फेयर जो होगा आपका। तो बेस फेयर के बाद बहुत सारे वो होते हैं, admin fee, surcharge fee, passenger security fee, facilitate charge, ये टूरिस्ट टैक्स, फलाना टैक्स, धीमा। वो कह रहे हैं बेस प्राइस मतलब ओरिजिनल प्राइस, इस प्राइस का पांच परसेंट या दस परसेंट जो भी निकल के आएगा वो आपका डीम्ड कमीशन यहां पर कंसिडर किया जाता है। उसके बाद में आगे बात करते हैं मालिक, मैं तो क्लास के दौरान तो पूरी लिंकेज करके बताता हूं ताकि पिक्चर पूर्ण रूप से क्लियर हो कि किस तरह से हम क्या बात करके चल रहे हैं। तो यहां पर ये ऑप्शंस बेसिकली इनको दिए जा रहे हैं मालिक, ठीक है जी। उसके बाद में आगे बात करते हैं लाइफ इंश्योरेंस की बात करते हैं। तो पहले बात ध्यान दीजिएगा, लाइफ इंश्योरेंस के अंदर इंश्योरेंस कंपनी प्रीमियम कमाती है, बिल्कुल ठीक है। इंश्योरेंस कंपनी की सर्विस क्या होती है? सर्विस होती है मालिक रिस्क कवर की। बड़ी बात बता रहे हैं, सर्विस होती है रिस्क कवर की। इंश्योरेंस कंपनी की जो सर्विस है वो है रिस्क कवर की सर्विस है, रिस्क कवर की। और रिस्क कवर के अगेंस्ट जो प्रीमियम आया है that are liable to GST. Premium for risk cover only liable to GST है।
अब होता क्या है कि आजकल तो आप जानते हैं कई तरह की पॉलिसी चलती है। एक पॉलिसी ऐसी है जो सिर्फ रिस्क कवर करके चलती है, रिस्क कवर और कुछ नहीं, उसमें कोई इन्वेस्टमेंट वगैरह की बात नहीं होती, सिर्फ रिस्क कवर होता है। अगर व्यक्तियों, इसे टर्म इंश्योरेंस भी बोल देते हैं, जैसे मेरा खुद का 5 करोड़ का इंश्योरेंस हो रखा है, मेरे, अ, हर साल करीब 80,000 के आसपास के जाते हैं, जिसमें 5 करोड़ रुपए का रिस्क कवर है। अगर कुछ होता है तो फिर वो पैसे मिलेंगे, वरना तो 80,000 जो जाने थे हर साल चले जाते, वो उसमें से रिटर्न वापस कुछ भी लौट के नहीं आता। वैसी वाली बात यहां पर करी जाती है। ठीक है जी, <clears throat> तो, अ, ये हो गया ओनली फॉर रिस्क कवर है, तो फिर ठीक है, तो जो भी आपका प्रीमियम है पूरा का पूरा जीएसटी के दायरे में आ जाएगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जो प्रीमियम दिया जाता है वो रिस्क कवर और एज ए गुड इन्वेस्टमेंट दोनों के लिए कंबाइंड होता है। तो अगर पॉलिसी होल्डर को, ओ भाई साहब इधर, अगर पॉलिसी होल्डर और किसको, पॉलिसी होल्डर को पहले से पता है कि कितना रिस्क कवर के लिए है, कितना गुड इन्वेस्टमेंट के लिए है, ऐसे मतलब सबके सामने खुली हुई बात है, अगर खुली हुई बात है, खुली हुई बात है तो फिर ठीक है, जितना पोर्शन रिस्क कवर के लिए एलोकेट किया गया है उतने तक पर ही जीएसटी लगाया जाएगा। यानी कि इन्वेस्टमेंट वाला जो पोर्शन है, मान लो लाख रुपए में से वो कहते हैं कि ठीक है 60,000 हम इन्वेस्टमेंट के लिए डालते हैं, 40,000 इसके लिए डालते हैं, तो सिर्फ 40,000 ही, या मान लो 30,000 इसके लिए डालते हैं तो 30,000 अगर रिस्क कवर के लिए तो 30,000 ही मेरा यहां पर जीएसटी के दायरे में आएगा। लेकिन अगर ये खुली बात नहीं है, ये it is an internal policy of the insurance company की वो खुद से डिसाइड करेंगे इंटरनल पॉलिसीज के मुताबिक कि कितना किसके लिए जाना चाहिए। तो जब बात खुल के सामने नहीं आई है तो इतना तो पता है कि जैसे लाख रुपए का प्रीमियम आया है, लेकिन लाख रुपए दोनों के लिए कंबाइंड है। अब पूरे के ऊपर तो जीएसटी लगाया नहीं जा सकता क्योंकि इसमें हमें सिर्फ रिस्क प्रीमियम जो सर्विस है बेसिकली वो रिस्क कवर की सर्विस है, सिर्फ उसके ऊपर जीएसटी लगाना है। तो क्या किया जाए, तो लॉमेकर ने यहां पर प्रीफिक्स्ड परसेंटेज दे डाली कि अगर पॉलिसी नई है, पॉलिसी का पहला साल है, किसका साल, पॉलिसी का पहला साल है, मैंने पॉलिसी ली और मेरी पॉलिसी का पहला साल है, तो पहले साल में 25% जो टोटल प्रीमियम का 25% जो होगा वो रिस्क कवर के लिए माना जाएगा। और पॉलिसी के जो दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें या सब्सिक्वेंट ईयर्स आएंगे उसमें 12.5% एवरी ईयर जो भी प्रीमियम जा रहा होगा उसमें इतना रिस्क पोर्शन माना जाएगा। ठीक है, तो पॉलिसी का पहला साल है तो 25% और पॉलिसी के दूसरे, तीसरे, चौथे सालों में आगे तक जितने भी साल होंगे उनमें 12.5% माना जाएगा। लेकिन अगर पॉलिसी एवरी ईयर प्रीमियम नहीं जाता है, वन टाइम प्रीमियम पॉलिसी, तो उसमें 10%, 10 मान लो 1 करोड़ इकट्ठा पैसा दे दिया तो 10% ऑफ 1 करोड़ यानी कि 10 लाख रुपए रिस्क कवर के लिए माना जाएगा, बाकी अपना इन्वेस्टमेंट के लिए मान के चलते हैं। तो यहां पर ये डीम्ड, डीम्ड प्रीमियम है फॉर रिस्क कवर के लिए, तो that is liable to GST, वैसी वाली बात यहां पर करी जाती है। उसके बाद में बात आती है यहां पर मालिक आपको <clears throat> गुड्स रिपोजेस्ड को लेकर, गुड नहीं, sale purchase of second hand goods की यहां पर बात करते हैं। अब ये sale purchase of second hand goods का मामला क्या है मैं आपको समझाता हूं। जैसे मान के चलिए एक सोफा सेट बनाने वाला व्यक्ति है, और वो सोफा सेट खरीद के लाता है, एच सी एल से लेकर आ रहा है। सोफा सेट कहां से ला रहा है? एच सी एल से सोफा सेट लेकर आ रहा है। एच सी एल एक कॉर्पोरेट है, इनके पास एक सोफा सेट था। जब सोफा सेट खरीदा था एच सी एल ने, तो इन्होंने इस पर जो जीएसटी भरा था उसका क्रेडिट भी अपनी किताबों में निश्चित तौर पर ले लिया होगा। बिल्कुल ठीक बात है। यहां पर इन्होंने इसकी वैल्यू दर्शाई मालिक, और वैल्यू में ऑब्वियस सी बात है जब बीच में ही उसको बेच बाच दिया तो निश्चित तौर पर इनके हैंड में सप्लाई बना होगा, जीएसटी इन्होंने लगा दिया होगा। इन्होंने जीएसटी लगा दिया। अब ये जो बंदा है यहां पर जो यूज्ड सोफा सेट में डील करता है उसको एज it is या थोड़ा बहुत रिपेयर करके आगे बेच बाच देता है। जब ये खरीद के लाएगा और आगे इसको सोफा सेट को बेचेगा भी तो आगे सप्लाई बनेगी इसके हैंड में, जीएसटी भी जाएगा। जब जीएसटी जाएगा तो बंदे को अट्ठारह सौ रुपए का आईटीसी भी मिल जाएगा। उसके बाद मान लीजिए इसका जो वैल्यू एडिशन रहा वो पांच हजार रुपए का वैल्यू एडिशन यहां पे रहा, तो दस हजार की इसकी कॉस्ट पड़ी, दस हजार प्लस पांच पंद्रह हजार रुपए ये अपनी वैल्यू रखी और उसके ऊपर जीएसटी लग गया दो हजार सात सौ रुपए। आउटपुट जीएसटी दो हजार सात सौ रुपए का, आईटीसी अठारह सौ रुपए का था, तो नेट इसे नौ सौ रुपए अपनी जेब से भरने पड़े। प्रैक्टिकली जो भी इसका वैल्यू एडिशन था उसके ऊपर अठारह परसेंट से इसका जीएसटी आ गया। और आप जानते हो जीएसटी एक तरह से वैट ही तो है, वैल्यू एडेड टैक्स ही तो है, तो जो जितनी वैल्यू एड करता है उसी अल्टीमेटली उतनी ही वैल्यू पर जीएसटी फाइनली भरना पड़ता है ई कैश लेजर से, राइट। लेकिन प्रॉब्लम यहां पर निकल के आती है मालिक, पहले वाले केस में कोई दिक्कत नहीं थी, दिक्कत आती है दूसरे वाले केस के अंदर। क्या भला कि मिस्टर एक्स सेकंड हैंड गुड्स में डील कर रहा है, लेकिन इस बार जो वो सोफा सेट लेकर आया है वो घरों से लेकर आया है, हाउस होल्ड से लेकर आया है, यानी कि अनरजिस्टर्ड व्यक्ति से लेकर आया है। तो यहां पर इसे जीएसटी जो इन्होंने जब खरीद के लाए होंगे नए, तो उस समय जीएसटी का क्रेडिट नहीं मिला होगा और ना ही आज इनके हैंड में सप्लाई रही क्योंकि इनका बिजनेस ही नहीं है, तो यहां पर जीएसटी की बात नहीं हुई होगी। लेकिन अल्टीमेटली चूंकि इनको भी जीएसटी नहीं मिला था, चूंकि ये अनरजिस्टर्ड थे, तो अल्टीमेटली कहीं ना कहीं वैल्यू में जीएसटी का रोल तो आ रहा होगा, लेकिन सामने वाले व्यक्ति को उसका आईटीसी नहीं मिल रहा होगा क्योंकि उसे खरीदने पर कोई टैक्स इनवॉइस की प्राप्ति नहीं हुई है। अब बंदे का जो वैल्यू एडिशन रहा वो पांच हजार रुपए का ही रहा, और मान लीजिए इसकी कॉस्ट पड़ी बारह हजार सात सौ रुपए, क्योंकि कहीं ना कहीं उसमें जीएसटी एलिमेंट तो शामिल था, लेकिन बंदे को आईटीसी नहीं मिल पाया। वैल्यू एडिशन पांच हजार रुपए रहा, उसके चलते हुए इनका जो जीएसटी निकल के आया वो तीन हजार एक सौ छियासी रुपए का निकल कर आ रहा है। आईटीसी था नहीं, तो जरा देखिए कितना गलत हुआ बंदे के साथ में। कीमतें लगभग वही हैं, कीमतें लगभग वही हैं, लेकिन पहले समय में इसको नेट जीएसटी नौ सौ रुपए देना पड़ रहा था और अभी नेट जीएसटी तीन हजार एक सौ छियासी रुपए देना पड़ रहा है, क्योंकि आउटपुट पे देखिए हम चूंकि वैल्यू एडिशन पे जीएसटी लगाते हैं फाइनली, और वो निकालते ऐसे कि आउटपुट पे निकाला, इधर इनपुट पे निकाला, जितना इनपुट पे दे चुके उतना यहां से सेट ऑफ कर दिया, तो अल्टीमेटली वो जो वैल्यू एडिशन की है उस पे जीएसटी निकल आता है। अब यहां सेकंड हैंड वाले मामले में क्या हो गया, जो अनरजिस्टर्ड से लेकर आए कि यहां आईटीसी का लोड तो आया, जीएसटी का लोड तो आया, पर क्रेडिट नहीं मिला इसको यहां पर आकर, राइट।
इधर ग्रॉस पे पूरा कैलकुलेट कर दिया तो वो वैल्यू एडिशन वाली बात निकल के सामने नहीं आई। तो यहाँ पर ऐसी स्थिति में आकर कहा गया कि ठीक है, आप ऐसे मत करो, भले ही ऐसे मत करो, ये गलत हो रहा है आपके लिए। आपका जो नेट वैल्यू एडिशन है यानी कि कॉस्ट प्लस प्रॉफिट जो आपकी है, आप डायरेक्ट उसी के ऊपर कैलकुलेशन कर दीजिएगा। ये कैसे निकालेंगे? ये निकालेंगे आपका sale price minus purchase price, जो भी दोनों का डिफरेंस है वो आपका यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। लेकिन अगर आपका डिफरेंस नेगेटिव जाता है, नेगेटिव वैल्यू एडिशन आता है, आपने लॉस कमाया है, तो फिर आपको जीरो मानकर चलेंगे। तो पॉजिटिव वैल्यू एडिशन जो भी आपका है आप डायरेक्ट उसके ऊपर अपना जीएसटी कैलकुलेट कर सकते हैं। वैसी वाली बात यहां पर आपको बताई जाती है, ठीक है। तो वैल्यू एडिशन कैसे निकलता है? Sale price minus purchase price. लेकिन कभी-कभी परचेज प्राइस भी पता नहीं होता है तो क्या करेंगे? जैसे मान के चलिए गुड्स रिपोजेस्ड का मामला है, गुड्स रिपोजेस्ड का मामला है तो वहाँ पर वैल्यू पता नहीं लग पाती, तो मालिक उसमें क्या करके चले। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर एचडीएफसी बैंक है, इसने एक कार <clears throat> बेसिकली, अ, दी थी, फाइनेंस करी थी किसी मिस्टर बोरोवर को, और 40 लाख रुपए का इस पर फाइनेंस हुआ करता था, 40 लाख का फाइनेंस दिया था। लेकिन सामने वाली पार्टी अपना फाइनेंस, अपना जो लोन की किश्तें हैं वो टाइम से नहीं भर पाती है और ये एचडीएफसी वाले कार को रिपोजेस करके ले आते हैं। रिपोजेस करके लेके आए तो क्या कोई इनवॉइसिंग हुई होगी बोरोवर की तरफ से? The answer is no. ITC वगैरह कुछ मिला होगा? The answer is no. Car को लेकर आ जाते हैं और फिर कार को बेचते हैं 31 लाख रुपए में। अब हम जानते हैं ये सेकंड हैंड गुड्स में डील करना हो गया। सेकंड हैंड गुड्स में डील करना होता तो हम जानते हैं कि जो हमारा सेल प्राइस होता है उसमें से परचेज प्राइस हम माइनस कर देते हैं तो वो अपनी वैल्यू एडिशन हमारा निकल कर आ जाता है, ठीक है। लेकिन हमें सेल प्राइस तो पता है, लेकिन इसका परचेज प्राइस क्या है वो तो है ही नहीं, क्योंकि हम तो उसे रिपोजेस करके लेकर आए हैं। तो रूल नंबर 32 की खूबसूरती यहाँ पर यही बता रही है कि इस केस में परचेज प्राइस या कॉस्ट प्राइस हम कैसे निकाल के चलेंगे रिपोजेस्ड कार का, so that we are able to compute our net value addition. और नेट वैल्यू एडिशन अगर मेरे पास में आ गया तो मैं फट से इसका जीएसटी कंप्यूट कर दूँगा। तो वैल्यू इसको कॉस्ट को कैलकुलेट करने के लिए इन्होंने कहा कि ठीक है, जो नई कार की वैल्यू थी उसमें से डेप्रिसिएशन घटा दीजिए 5% पर क्वार्टर के हिसाब से, तो जो आएगा वो आपकी कॉस्ट यहाँ पे निकल के आ जाएगी। तो नई कार की वैल्यू 40 लाख रुपए की थी, तो जहाँ से खरीदी और जहाँ पर आप बेच रहे हो वहाँ से वहाँ तक का जो मार्जिन है बेसिकली आपका 5 क्वार्टर का अगर ये आता है तो 5 क्वार्टर का मतलब 5% पर क्वार्टर और पार्ट there of के हिसाब से आप डेप्रिसिएशन घटाने के बाद में मान लो 25% आपका डेप्रिसिएशन आ गया तो ये 30 लाख बचेगा। तो 30 लाख बेसिकली इसकी कॉस्ट हो गई, आपने बेची थी 31 लाख रुपए में, तो आपका वैल्यू एडिशन 1 लाख रुपए आया। और इसके ऊपर अगर मैं जीएसटी लगाता हूं मान लीजिए 28% से, तो 28,000 रुपए का जीएसटी यहां पर कंप्यूट होकर निकलकर आ जाएगा वैल्यू एडिशन के ऊपर। सेकंड हैंड गुड्स के अंदर ध्यान दीजिए, सेकंड हैंड गुड्स के अंदर जीएसटी कंप्यूट किया जाता है फाइनली वैल्यू एडिशंस के ऊपर, और वैल्यू एडिशंस क्योंकि वहाँ पर वो अनरजिस्टर्ड से आप लेकर आ रहे होते हो तो कहीं ना कहीं जीएसटी का लोड तो छिपा हुआ होता है बट आपको क्रेडिट नहीं मिल पाता। तो हम अल्टीमेटली ये वाला फॉर्मूला के output GST minus input GST ये फॉर्मूला लग नहीं पाता, तो इसलिए डायरेक्ट वैल्यू एडिशन पर ही आपका जीएसटी कैलकुलेट करवा दिया जाता है। और वैल्यू एडिशन कैलकुलेट कैसे करेंगे? Sale price minus purchase price या कॉस्ट प्राइस, लेकिन अगर ये नेगेटिव आ रहा हो तो आप उसे जीरो मानकर चलेंगे।
ऐसी वाली बात हमारी यहां पर हो जाती है मालिक। <clears throat> और उसके बाद में फिर वाउचर कूपन के बारे में बताया था कि वाउचर कूपन के बारे में आ, <clears throat> आ, जो इसकी परचेजिंग पावर होती है, कूपन की फेस वैल्यू सौ रुपए की, हजार रुपए की, लेकिन उसमें परचेजिंग पावर ये कि वो बारह सौ रुपए की शर्ट परचेज कर सकता है, तो उसकी जो परचेजिंग पावर है वही उस कूपन की वैल्यू यहां पर मानी जाती है, ऐसे करके बात करी जाती है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ठीक है राधे, हाँ सर जी एकदम ठीक है, कोनो दिक्कत वाली बात यहां तक तो नहीं है। शाबाश शाबाश मेरे बच्चा। <clears throat> आगे चलिए जरा, आगे क्या बोलते हैं, हाँ आगे आता है आपका रूल नंबर बत्तीस ए करके आता है, value in case of Kerala flood cess KFC. बड़ी बात, केरला में बाढ़ आ गई थी 2018 में, जिसकी वजह से वहां पर बहुत सारा नुकसान हुआ। उसको कॉम्पनसेट करने के लिए केरला सरकार ने, राज्य सरकार ने यहां पर लगा दिया केरला फ्लड सेस, केएफसी लगा दिया। पहली बात, इसका रेवेन्यू किसको जाएगा? जैसे नॉर्मली जीएसटी का रेवेन्यू बढ़ता है, आधा सेंट्रल आधा स्टेट, तो क्या यहां पर केएफसी का रेवेन्यू बटेगा? The answer is no. उल्टे सेंट्रल गवर्नमेंट केरला को सहायता दे रही है, तो केएफसी का revenue that will be collected and retained only by the Kerala government. दूसरी बात, क्या ये बी टू बी ट्रांजैक्शन पे केएफसी लगेगा जहां पर सामने वाले को आईटीसी मिल जाता है? अगर सामने वाले को आईटीसी मिलता है तो वास्तव में वो सरकार की आमदनी नहीं होती है। इसलिए यहां पर यह बोला जाता है भाई साहब कि ये बी टू बी ट्रांजैक्शन पे नहीं लगेगा क्योंकि आगे आईटीसी मिल जाएगा, तो it will be applicable only on B to C transaction. दूसरी बात, अगर मान लीजिए ट्रांजैक्शन केरला से केरला से ट्रांजैक्शन यूपी के लिए हो रही है तो क्या केएफसी लगेगा? अगर यूपी की ट्रांजैक्शन होती है तो डेस्टिनेशन के मुताबिक केएफसी का रेवेन्यू चला जाएगा यूपी सरकार को डेस्टिनेशन प्रिंसिपल के मुताबिक, और यूपी सरकार को केएफसी का रेवेन्यू रखने का कोई अधिकार नहीं है, ना ही इन्होंने लगाया है और ना ही यहां पर कोई बाढ़ आई हुई है। ठीक है, तो ये इंटरस्टेट ट्रांजैक्शन पे नहीं होगा, ये सिर्फ केरला के अंदर जो केरला के अंदर केरला के अंदर जो इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन है उन्हीं पर लगाया जाएगा। सर मान लो अगर ट्रांजैक्शन यूपी से केरला हो रही हो तो केएफसी लगेगा क्या? अगर मान लीजिए यहां पे केएफसी लगेगा, लग ही नहीं सकता क्योंकि यहां का जो सप्लायर है उसके ऊपर केएफसी का जो ये प्रावधान है ये लागू ही नहीं होता है, and the person in UP will not be eligible to charge KFC in the invoice. तो सीधी बात यह है कि इंटरस्टेट ट्रांजैक्शन पर केएफसी की बात नहीं होगी, सिर्फ इंट्रा स्टेट ट्रांजैक्शन पर ही आपका अप्लाई करवाया जाएगा। At the rate of one percent इसकी कैलकुलेशन करी जाएगी। दूसरी बात यह कि क्या ये आजीवन लग गया? जी नहीं, आजीवन नहीं, सिर्फ दो साल के लिए लगाया गया है। तो बी टू सी ट्रांजैक्शन पर लगेगा, दो साल के लिए लगेगा, एक परसेंट से लगेगा, सिर्फ केरला को ही अधिकार होगा। दूसरी एक और बात कि ये सिर्फ रेगुलर स्कीम में ही काम करेगा। कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर हम जानते हैं कि we have no right, composite dealer have no right to charge any GST और एनी अदर टैक्स और cess amount from the customer. So KFC का उसे चार्ज करने का अधिकार ही नहीं होता, तो कॉम्पोजिशन स्कीम के अंदर केएफसी का जिक्र नहीं किया जाएगा। तो ये सिर्फ केरला में दिक्कत हुई थी तो इसलिए लग रहा है। रेवेन्यू सिर्फ केरला को ही जाएगा, बी टू सी ट्रांजैक्शन पे, वो भी रेगुलर स्कीम में इसकी एप्लीकेबिलिटी आएगी।
दो साल तक रहेगा, इनवॉइस में अलग से दिखाया जाएगा और कौन सी वैल्यू पे कैलकुलेट होगा, जौन सी वाली वैल्यू पर आपका जीएसटी कंप्यूट होता है उसी वाली वैल्यू पर आपका केएफसी भी कंप्यूट करवाया जाएगा, ऐसे करके जो मैंने आपको यहां पर बता रखा है। ठीक है, यस सर। <clears throat> उसके बाद में आते हैं आपके 33 की बात करते हैं। 33 में आता है आपका कॉन्सेप्ट ऑफ प्योर एजेंट। क्या बोलते हैं मालिक इसके अंदर, बताया नहीं का? हाँ जी बता दीजिए। <clears throat> इसमें मालिक आपका ये बोल के चलता है कि भाई साहब सुनो, प्योर एजेंट की बात करते हैं कि अगर यहां रीइंबर्समेंट की चर्चा है, अगर रीइंबर्समेंट, अगर जो रीइंबर्समेंट हो रहा है वो in the capacity of pure agent हो रहा है तो ऐसे वाले रीइंबर्समेंट को असेसेबल वैल्यू का हिस्सा नहीं बनाया जाता है। दूसरी बात, अगर reimbursement other than pure agent capacity हो रहा है तो उसको निश्चित तौर पर ऐड किया जाता है, वैल्यू का हिस्सा बनाया जाता है। सवाल ये उठता है कि प्योर एजेंट कहते किसे हैं? तो प्योर एजेंट वो होता है मालिक जिसमें कम से कम दो खूबी पाई जाती है। नंबर एक, वो यहां पर जो कमीशन प्राप्त कर रहा होता है, सॉरी, जो मतलब कमीशन की मिलावट नहीं होती है, कमीशन की मिलावट इसमें नहीं होती है। और दूसरा, जो गुड्स और सर्विसेज थर्ड पार्टी से प्रोक्योर करता है वो बेसिकली उसका एक्चुअल बेनिफिशियरी यूसेज राइट वो इसके क्लाइंट को होता है, इसका खुद का कोई राइट नहीं होता। मतलब ये कि मान लीजिए मैं यहां पर हूं और मेरा पंडाल शामियाना का बिजनेस है और ये मेरे स्टूडेंट है मिस्टर विजय, ये मेरे पास में आए जी हमें टेंट कुर्सियां लगवाने हैं, हमारी शादी है। हमने कहा ठीक है जी। तो मेरी जो मेन सर्विस है वो है पंडाल शामियाना लगाने की, ठीक है। उसके बाद अब क्या होता है सुनो जरा, <clears throat> पांच लाख रुपए हमारी बात हो गई। मेरे क्लाइंट मिस्टर विजय ने कहा कि सर आप हमारे लिए ना थर्ड पार्टी से कुछ अरेंजमेंट कर दीजिएगा, कुछ वीडियोग्राफी, कुछ और गुड्स वगैरह खरीद दीजिएगा। हमने कहा ठीक है खरीद देंगे। तो हमने यहां से इनके लिए खरीदा और बिलिंग हमने सीधी इनके नाम पर करवाई। हमारा बीच में कोई रोल नहीं है, वी आर नॉट यूजिंग और कंज्यूमिंग द गुड्स और services that is procured from third party. उनका रियल कंज्यूमर यूजर बेनिफिशियरी मैं नहीं, मेरा क्लाइंट ही है डायरेक्ट। मैं लेके नहीं दे रहा, मैं दिलवा रहा हूं। ओ भाई साहब, मैं लेके नहीं दे रहा, मैं दिलवा रहा हूं, इसे बोलते हैं दिलवाना। बिलिंग भी इन्हीं के नाम पे होगी, इन्हीं को डिलीवरी जाएगी, पैसे यही पे करने के लिए लायबल होंगे। लेकिन इन्होंने कहा कि सर आप पहले इनको दे दो, मैं आपको बाद में इसका रीइंबर्समेंट कर दूंगा, मैं इसका आपको बाद में रीइंबर्समेंट कर दूंगा। तो मैंने इनको, ठीक है, मैं थर्ड पार्टी को पेमेंट कर दी, एक लाख कितने की, 59 ये और 118 ये, इनकी बिलिंग तो मेरे क्लाइंट को हो चुकी थी, लेकिन इसकी टोटल की पेमेंट मैंने यहां पर कर दी, टोटल बनता है 177। और जब मैं अपनी खुद की बिलिंग कर रहा हूं तो मैंने कहा भैया 5 लाख मेरी सर्विस के चार्ज थे, 177 की पेमेंट मैंने आपके बिहाफ पर थर्ड पार्टी कर दी, अब मैं उसका रीइंबर्समेंट लूंगा। तो अब ये जो रीइंबर्समेंट है क्या ये आपका प्योर एजेंट कैपेसिटी में है या नहीं? नंबर एक, क्या मैं इसके ऊपर एक सतहत्तर वन सेवेंटी सेवन के ओवर एंड अबव क्या कोई कमीशन ले रहा हूं? The answer is no, not at all. दूसरी बात, जो थर्ड पार्टी से गुड्स या सर्विस आई है उसका रियल कंज्यूमर बेनिफिशियरी क्या मैं हूं? द आंसर इज नो, बल्कि मेरा क्लाइंट है। अगर मेरा क्लाइंट है तो मैं डेफिनेटली यहां पर प्योर एजेंट कैपेसिटी में हूं, तो यहां पर जीएसटी 177 पे नहीं लगाया जाएगा बल्कि 5 लाख पे लगाया जाएगा। वैसे करके हम बात करके चलेंगे, ठीक है जी। तो यही हमारी बात यहां पर करी जाती है।
अब जैसे मान लीजिए यहां पर एक सीए फर्म है और यहां पर इसका क्लाइंट है एसआरएफ श्रीराम फर्टिलाइजर्स, दोनों के बीच में फीस तय होती है 20 लाख रुपए की और कुछ आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंसेस का भी रिइंबर्समेंट करना होगा। जो सीए फर्म है उसने होटल ट्रांसपोर्ट वगैरह से बाहर से सर्विस वगैरह ली एंड then अपनी ऑडिटिंग की सर्विस आगे दे दी है। मुझे बताइए ये जो रिइंबर्समेंट आएगा 1 लाख रुपए का, क्या ये प्योर एजेंट में कैपेसिटी में है कि नहीं? माना कि इसमें कमीशन की मिलावट नहीं, जितना एक्चुअल में खर्चा हुआ उतना ही आगे से रिइंबर्समेंट आ रहा है। I know very well, but मेरे बच्चा, मेरे लाल, मेरे कबूतर, मेरी बात सुन ध्यान से। यहां पर जो थर्ड पार्टी से ये जो गुड्स या सर्विस प्रोक्योर किए जा रहे हैं ना, तो इनमें मैं आपको बता दूं <clears throat> इनका जो रियल यूजर, कंज्यूमर और बेनिफिशियरी है वो मेरा क्लाइंट नहीं बल्कि मैं खुद, मैं थर्ड पार्टी से सर्विस लेकर देन अपनी सर्विस दे रहा हूं, तो I am not in the capacity of pure agent, और इसलिए यहां पर ये इसमें ऐड किए जाएंगे, टोटल वैल्यू के ऊपर जीएसटी अपना कैलकुलेट कर दिया जाएगा। उसके बाद में आता है यहां पर एक सर्कुलर आता है एयरपोर्ट लेवीज को लेकर। उसमें बताया जाता है कि एयर, एक होता है एयरक्राफ्ट ऑपरेटर, एयर इंडिया वगैरह होते हैं, और दूसरा होता है आपका कुछ एक एयरपोर्ट लेवीज होती हैं जो airport authority of India levy करके चलती है, जैसे वॉशरूम, बाथरूम, लॉन्ज वगैरह की एयरपोर्ट पे ढेर सारी फैसिलिटीज आपको मिलती हैं, that is offered by airport authority limited. तो वो उसके लिए अलग से आपसे पैसे नहीं लिए जाते हैं, बल्कि वो एयरपोर्ट अथॉरिटीज को बोल देती है कि भैया जब तू टिकट इश्यू करे ना तो मेरे नाम के भी ना करीब 100 रुपए मेरे नाम के भी इकट्ठे कर लियो, उसमें आप अलग से ले लेना मेरे नाम के भी 100 रुपए, और फिर 100 रुपए को तो मुझे दे दियो। मतलब टिकट के पैसे इनके बीच में बात होगी। अब जो सर्विस है वो तो ये दे रहे हैं इनको लॉन्ज वगैरह की सर्विस, लेकिन जो पेमेंट है वो इनके थ्रू कलेक्ट किया जा रहा है, डायरेक्ट ना होकर बीच में एक लेग बना दिया गया ताकि कस्टमर को भी आसानी रहे और इनको भी आसानी रहे, क्योंकि टिकट तो लेनी ही लेनी है तो टिकट के साथ ये पैसे भी ले लिए जाते हैं। तो ये डायरेक्ट ना होकर, ये डायरेक्ट यहां पर ना होकर ये बेसिकली पैसा इनके थ्रू टिकट के साथ ही कलेक्ट करवाया जा रहा है। इस वाले मामले के अंदर जो एयरपोर्ट लेवीज हैं, who will be the supplier, supplier होगा एयरपोर्ट अथॉरिटी, रेसिपिएंट होंगे, ऑब्वियसली बात है ये, and this is liable to GST हो जाएगा। बीच में अगर ये कुछ कमीशन वगैरह कमाते हैं कलेक्शन चार्जेस के लिए, तो उस कमीशन के लिए ये तो बन गए सप्लायर और ये बन जाएंगे यहाँ पे रेसिपिएंट, और इस कमीशन के ऊपर भी ये airport sorry Air India, SpiceJet वगैरह जो कमीशन अपना कमा रहे हैं कलेक्शन के लिए, उस पर इनको जीएसटी यहां पर भरना पड़ जाएगा। ऐसे करके हमारा ये सर्कुलर अपना यहां पर आता है। रूल नंबर 34 मैं आपको बता ही चुका हूं, रेट ऑफ एक्सचेंज के लिए है, और 35 तब काम करता है बेसिकली जब कोई वैल्यू आपकी इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी होती है, जैसे लॉटरी का टिकट हो गया। पर ध्यान दीजिए लॉटरी के टिकट को ही इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी माना जाता है। इसके अलावा जो बैटिंग, गैम्बलिंग एटसेट्रा होते हैं उनकी जो वैल्यू होती है that is exclusive of GST. Betting gambling के संबंध में वैल्यू एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी होगी, सिर्फ लॉटरी वाले केस में ही वैल्यू को इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी माना जाता है, वो भी 28% से वैसे करके बोली जाती है।
तो यहां पर ये आपकी रेगुलर स्कीम कंप्लीट हो जाती है मालिक, और मैंने काफी आराम से शिद्दत से आपको पूरी बात यहां पर बताई है ताकि बात दिमाग में सटीकता से बैठ जाए, because chapter is most important. तो रूल नंबर 31 ए हो गया जिसमें लॉटरी की बात हुई, 32 के अंदर 6 पॉइंट आए, केएफसी की बात हुई, 33वां प्योर एजेंट की बात कर गया, 34वां आपका रेट ऑफ एक्सचेंज की बातें कर गया यहां पर आकर, और जो 35वां है आपका ये how to find out assessable value. Now we are moving to our composition scheme. तो उसके पहले हम जल ग्रहण कर लें, अगर आप कहें तो। हाँ जी कर लीजिए। चलें, हाँ जी चलो। तो, तो साहब ये तो हमारी बात हो गई यहां पर आकर, बिल्कुल ठीक है जी। अब, अब क्या करना है, अब आती है आपकी यहां पर कॉम्पोजिशन स्कीम। ठीक साहब, अब कॉम्पोजिशन स्कीम और रेगुलर स्कीम दोनों अलग-अलग हैं, दोनों में बड़ी बात की जाती है। अब दोनों में अंतर क्या है सारी बात मैं आपको यहां पर समझाता हूं। आओ मेरे साथ, मेरे लाल, मेरे कबूतर, आ जाओ यहां पर। कॉम्पोजिशन स्कीम, राइट सर। तो देखिए यहां से समझिएगा, पहली बात तो ये आप कॉम्पोजिशन स्कीम को ऑप्ट कर रहे हैं या फिर आप रेगुलर स्कीम को ऑप्ट कर रहे हैं। तो अगर आपका नया रजिस्ट्रेशन है तो रजिस्ट्रेशन करते वक्त ही ये आप कॉम्पोजिशन को ऑप्ट कर सकते हैं, तो वहां पर ऑप्शन आ रहा होता है during the time of filing for registration application, right. आप जो भी स्कीम का चयन कर रहे हैं उसका चयन आपका ऑल इंडिया लेवल पर होगा। पूरे भारतवर्ष में आपके जितने भी कारोबार हैं, या तो आप सभी के लिए रेगुलर स्कीम चुनिए या सभी के लिए कॉम्पोजिशन चुनिएगा। आप इसका कस्टमाइजेशन नहीं कर सकते कि कुछ के लिए कॉम्पोजिशन कुछ के लिए रेगुलर, ऐसा आप नहीं कर सकते हैं, ठीक। अच्छा, उसके बाद में रेगुलर आप जानते ही हैं, नॉर्मल तरीके से रेगुलर रेट से आउटपुट जीएसटी निकाला जाता है। नॉर्मल तरीके से जो अपना आईटीसी है वो बुक करके चलते हैं और फिर इसका इस्तेमाल किया जाता है। बंदा इनवॉइस काटता है, इनवॉइस के तहत जो भी इसकी ग्रॉस जीएसटी लायबिलिटी है उसे अपने कस्टमर से वसूल करने का अधिकार होता है और फिर इसके कंप्लायंसेस आते हैं जो कि रेगुलर तरीके से निभाने पड़ते हैं, जैसे कि मंथली रिटर्न का प्रावधान है, मंथली पेमेंट का प्रावधान है, अच्छे खासे बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन करने पड़ते हैं एंड ऑल दोज थिंग्स। अब जो छोटे व्यापारी होते हैं उनको इतने सारे कंप्लायंसेस में और इतने हैवी रेट ऑफ टैक्स में दिक्कत होती है। तो इन्होंने कहा कि भाई साहब आप हमारे लिए कुछ आसान सा तरीका दीजिए। तो गवर्नमेंट ने शुरुआती दौर में गुड्स फोकस्ड अपनी कॉम्पोजिशन स्कीम यहां पर लेकर आती है।
वो बेसिकली वैट से लेकर आए थे और वैट सिर्फ गुड्स के ऊपर लगाया जाता था, तो गुड्स फोकस्ड स्कीम यहां पे निकल के आई और इन लोगों को कहा कि अगर आपका कारोबार प्रेसिडिंग फाइनेंशियल ईयर में 150 लाख तक सीमित है तो करंट फाइनेंशियल ईयर में 150 लाख तक जब तक आप रहोगे हम आपको कॉम्पोजिशन का लाभ देके रहेंगे। सबसे पहले चेक करना है एलिजिबल, आप एलिजिबल हो या नहीं। इसके देखना कि पास्ट में क्या गुल खिला रखे हैं। अगर आपका टर्नओवर 150 लाख तक सीमित है पिछले साल में तो now you are eligible, but up to what time you will remain eligible, तो वो निर्भर करता है कि कट ऑफ करंट ईयर में जहां पर आपके 150 लाख पूरे हो जाएंगे वहां तक आप एलिजिबल रहोगे, उसके बाद आप ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाओगे रेगुलर स्कीम के अंदर। पहाड़ी एरिया के लिए ये लिमिट आपकी 75 लाख की लगती है। इसमें आपके 8 स्टेट आते हैं। 8 स्टेट मैंने कैसे याद किए, याद है वो 10 लाख 20 लाख 40 लाख की जो लिमिट थी उसी पैटर्न पे याद किए। 4 स्टेट तो वो हैं जिनमें 10 लाख की लिमिट लगती है, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा। और जिनमें 20 लाख की लिमिट लगती है वो 6 स्टेट हुआ करते थे, उनमें से ऊपर वाले जो थे 4, यानी तेलंगाना पुडुचेरी को छोड़कर ऊपर वाले जो 4 थे वो 4 और यहां पर पकड़ लीजिए कौन कौन से, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड और उसके बाद में Arunachal Pradesh, Uttarakhand and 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 my dear and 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 Meghalaya और सिक्किम। तो 8 ऐसे हो गए, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मेघालय और सिक्किम। ऐसे करके आपके 8 स्टेट यहां पर हो जाते हैं जिनके लिए लिमिट 75 लाख की लगती है, 75 lakh. If your turnover in preceding financial year was limited to 75 lakh, then in current financial year you will be eligible, you will remain eligible for the composition scheme or up to, uh, 75 lakh turnover limits, and after that you will definitely cover in your regular scheme. ऐसे करके यहां पर बोल दिया जाता है। ठीक सर जी, कोनो दिक्कत वाली बात यहां पर नहीं है, वेरी गुड। और इसके अंदर क्या-क्या बात बोली जाती है, यहां पर जो बड़ा आसान सा तरीका दिया जाता है कि देखो आउटपुट साइड में आपको ना रेगुलर रेट ऑफ जीएसटी भरने की जरूरत नहीं है, बल्कि आप कंपोजिट रेट ऑफ जीएसटी का, अ, भर के चलोगे, जिसमें 1%, 5% और 6% के रेट आपके रखे गए हैं। अभी फिलहाल आप 1% देख के चलें, 1 5 6 पूरा क्या है बता दूंगा, ठीक है। तो कंपोजिट रेट ऑफ जीएसटी आपके आते हैं। दूसरी बात, आईटीसी से आपको कोई मतलब नहीं है। तीसरी अहम बात, आपको अपने कस्टमर से जीएसटी वसूल करने का कोई अधिकार नहीं है। इसी कारण से आप इनवॉइस नहीं बल्कि बिल ऑफ सप्लाई यहां पर इश्यू करके चलोगे। And whatever the amount you have charged in your bill of supply, that amount shall be considered as assessable value and the 1% will be calculated over this amount and this 1% will be paid by you out of your pocket. आपको अपनी पॉकेट से, जैसे मान लो 1,05,000 का बिल ऑफ सप्लाई किया तो 1,05,000 में 1% को शामिल मत मानना, 1,05,000 इंटू 1 डिवाइड बाई 100 की ध्यान रखना, डिवाइड बाई 100 होगा ये।
डिवाइड बाई 100 ऐसे करोगे 1050 आएगा। This amount need to be paid by you from your own pocket, 1050 आपको अपनी पॉकेट से यहां पर पे करना होगा। You have no right to charge GST from the customer. और ये 1050 आपके रेसिपिएंट के लिए इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं है, वो इन, उसके लिए इनपुट टैक्स भी नहीं है, क्योंकि उसका इस 1050 करोड़ आपकी जेब पे पड़ा ना कि उसकी जेब पर पड़ा है, तो उसको इसका क्रेडिट भी अवेलेबल नहीं करवाया जाएगा, राइट। यस सर। तो यहां पर एक लिमिट मैं आपको कैलकुलेट करना सिखा दूं। हम ये जानते हैं कि अगर पिछले साल में नया बिजनेस है आपका, तो पिछले साल ऑब्वियसली बात है निल पड़ा हुआ होगा, तो 150 लाख आपके यहां पर पूरा है। 150 कहां से कहां तक, यहां से यहां तक। तो ध्यान दीजिएगा, जब आप करंट ईयर में देखेंगे कि आप कब तक इस स्कीम में बने रहेंगे, तो शुरुआत जो शुरुआत वाला जो 20 लाख या थ्रेशोल्ड आपकी जो लिमिट होती है ना, उसको भी काउंट किया जाएगा, यानी कि जीरो से हम काउंटिंग करके चलेंगे। इस बात की जांच करने के लिए, इस बात की जांच करने के लिए कि आप कब तक स्कीम में बने रहेंगे, इसकी कैलकुलेशन जीरो से करी जाएगी। लेकिन जहां तक सवाल है जीएसटी कैलकुलेट करने का, तो जीएसटी जो कैलकुलेशन है वो जीरो से नहीं होती है। जीएसटी आपको कंप्यूट होता है एक थ्रेशोल्ड लिमिट के बाद, यहां से आप जीएसटी भरने के लिए लायबल होते हैं। तो जब जीएसटी का अमाउंट निकालेंगे तो 20 लाख या 10 लाख के बाद वाले अमाउंट पर जीएसटी लगेगा, लेकिन जब आप एलिजिबिलिटी चेक कर रहे हैं तो उसकी कैलकुलेशन आपकी जीरो से ही करी जाएगी, जीरो से 150 लाख तक। लेकिन अगर आपका एग्जिस्टिंग बिजनेस है, पहले भी आप यहां पर रजिस्टर्ड हो चुके हैं, तो अब थ्रेशोल्ड लिमिट तो आपको मिलेगी नहीं, क्योंकि थ्रेशोल्ड लिमिट आपका साथ तब तक देती है जब तक आपका रजिस्ट्रेशन नहीं होता है। वो हर साल मिल सकती है आपको, बशर्ते कि आपका रजिस्ट्रेशन ना हुआ हो, लेकिन once you have registered then threshold limit आपका साथ देना बंद कर देती है। तो यहां से ये 150 लाख की कैलकुलेशन तो ऑलवेज जीरो से की जाएगी, लेकिन चूंकि इस बार आपको चूंकि एग्जिस्टिंग रजिस्टर्ड पर्सन थे, पहले से रजिस्ट्रेशन है, तो थ्रेशोल्ड लिमिट नहीं मिली, तो पूरा का पूरा अमाउंट आपका ये जीएसटी के दायरे में आपका आ जाता है, राइट। बस इतना ध्यान रख के चलना है कि जब भी आप एलिजिबिलिटी लिमिट अपनी काउंट करके चलेंगे कि आप कब तक इस स्कीम में बने रहेंगे, तो आपकी कैलकुलेशन ऑलवेज जीरो से करी जाएगी, डे वन से आपकी कैलकुलेशन करी जाएगी, फर्स्ट अप्रैल से आपकी कैलकुलेशन वहां पर वो करी जाएगी, वैसे करके बोल दिया जाता है। अब यहां पर आकर छोटी सी बात मैं आपको और बता देना चाहता हूं, <clears throat> जैसे कि सारी बात लिखी हुई है, हालांकि 150 लाख 75 लाख वाली बात, 8 स्टेट कौन कौन से हैं, है ना। तो यहां पर जीएसटी कंपोजिट रेट आगे 1% का, मैन्युफैक्चरर है तो 1%, 1% ऑफ ऑल सप्लाईज, ऑल का मतलब टैक्सेबल। ये टैक्सेबल एग्जेम्प्टेड सबका क्यों लिया जाता है? जैसे मान लीजिए अगर रेगुलर रेट किसी कमोडिटी का 5% है और आप रेगुलर स्कीम में आ जा, सॉरी आप कंपोजिशन में आते हैं, तो उसके लिए हम 5 की बजाय रेगुलर रेट 5% है ना, तो कंपोजिशन रेट लगाएंगे उसका हम यहां पर 1%। अगर रेगुलर रेट 12 है तब भी ये कंपोजिशन 1, अगर रेगुलर रेट 18% है तब भी कंपोजिशन 1%, अगर रेगुलर रेट 28% है तब भी कंपोजिशन का रेट 1%, अगर ये नील है तब भी ये 1%। अब यहां नील मत बोलना, अब यहां नील बच्चा कहता है कि नहीं ये नील है तो मैं ये भी नील बोलूंगा, ऐसी कितने ऐसे जब यहां नील है तो कहता है यहां भी नील बोलूंगा, तो यहां 28 था तो फिर एक क्यों बोला यहां पे, यहां भी फिर नील बोल के चलता, ऐसा नहीं है। आपका चाहे रेट नील हो या 28% तो रेगुलर रेट, मुझे मतलब नहीं है, मैं ऑलवेज 1% से यहां पर कैलकुलेशन करके चलूंगा। तो मैन्युफैक्चरर केस में 1% ऑफ ऑल सप्लाई इधर टैक्सेबल हो चाहे एग्जेम्प्टेड हो। रेस्टोरेंट के संबंध में 5% ऑफ ऑल सप्लाई चाहे टैक्सेबल हो चाहे एग्जेम्प्टेड हो। लेकिन लास्ट वाले केस में जहां पर ट्रेडर की बात करते हैं, रेजिडुअरी कैटेगरी आती है या अदर सर्विस की हम बात करके चलते हैं, तो वहां पर आकर बोलता है कि नहीं भैया वो सिर्फ आप टैक्सेबल का ही लेकर चलोगे, टैक्सेबल का ही लेकर चलोगे। शुरू में यहां पर भी ऑल सप्लाई था लेकिन बाद में इसको टैक्सेबल वर्ड अपना बोल दिया जाता है। अब एक चीज यहां पर और समझनी होगी हमें कि कुछ व्यक्ति ऐसे भी हैं जो इस गुड्स फोकस्ड स्कीम के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं, एलिजिबल नहीं होती हैं, कॉम्पोजिशन का लाभ नहीं ले सकते। वो लोग कौन-कौन हैं? नंबर एक, जो व्यक्ति इंटर स्टेट में डील करते हैं, गुड्स की बात कर रहा हूं, इंटरस्टेट गुड्स में डील कर रहे हैं, और वैसे भी स्कीम तो गुड्स फोकस्ड ही है, सर्विसेज इसका कोई ताल्लुकात है ही नहीं, तो जो इंटरस्टेट गुड्स में डील कर रहे हैं वो कॉम्पोजिशन स्कीम के हकदार नहीं है। दूसरा, जो सर्विसेज में डील करते हैं वो इस स्कीम के हकदार नहीं है। लेकिन इसका एक्सेप्शन है कि अगर आप सर्विस में रेस्टोरेंट सर्विस वाले हैं तो आप हकदार हैं, या फिर आप अपने गुड्स के साथ साथ कोई छोटी मोटी सर्विसेज दे रहे हो, जैसे इंटरेस्ट आप कमा लेते हो, तो हम जानते हैं कि इंटरेस्ट को तो हम ऑलवेज इग्नोर करके चलते हैं, गुड्स के साथ साथ आप इंटरेस्ट भी कमा रहे हो जो कि एक प्रकार से एग्जेम्प्टेड सर्विस के अंदर आपकी काउंट करी जाती है, तो उसको हम इग्नोर करके चलेंगे। लाइक जैसे हमने कुछ नहीं देखा है, हमने कुछ नहीं देखा है, just like in the same pattern like हमने 40 लाख की लिमिट के समय किया था। लेकिन कुछ ऐसा भी तो हो सकता है कि एक बंदा सेल के साथ साथ सर्विस भी दे सकता है, तो ये बंदा तो अब चूंकि सर्विस का ठप्पा लग गया तो इसका मतलब ये हो गया कि अब ये कॉम्पोजिशन स्कीम के लिए एलिजिबल नहीं रहेगा। घड़ियां बनाता है, ये रहा घड़ी का, घड़ियां बनाता है भाई साहब, मतलब बेचता है और ये उसको ठीक भी करता है। तो हम तो कह रहे थे सिर्फ गुड्स फोकस्ड है, गुड्स की ही बात करेंगे, अगर सर्विस का ठप्पा जुड़ गया तो आप कंपोजिशन के लिए हकदार नहीं रहोगे। अरे छोटी सी दुकान है आदमी की, भाई you are saying कि यार कंपोजिशन स्कीम का लाभ नहीं देंगे हम आपको, कोई तरीका है आपका ये? तो गवर्नमेंट ने इस प्रकार के व्यक्तियों की मदद करने के लिए कि ऐसे व्यक्ति भी कंपोजिशन का लाभ ले सके, तो उन्होंने कहा कि ठीक है हम सर्विस पोर्शन भी होना चाहिए, है तब भी चलेगा, लेकिन ये आपका लिमिटेड होना चाहिए। सर्विस पोर्शन आपका, आपका मेन बिजनेस तो यही है ना, आपका अगर एक लिमिट तक है तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, हम आपको भी कंपोजिशन का लाभ दे देंगे। लिमिट कितना किया गया उसमें बोला 5 लाख रुपए, 5 लाख रुपए और 10% ऑफ योर टोटल टर्नओवर, जो भी आपका टोटल टर्नओवर उसका 10% और 5 लाख विच एवर is higher, वहां तक हम आपकी एक लिमिट फिक्स कर देंगे कि अगर आप यहां तक, अगर आप यहां तक इसमें हैं, मतलब मोटी बात समझिए 10%, मतलब सर्विस का शेयर टोटल में, जैसे मान के चलो इसका 90 था, इसका 10 है, तो टोटल हो गया 100। तो 100 का अगर 10% यानी कि 10 तक का अगर इसका बनता है तो चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये व्यक्ति अलाउड रहेगा। लेकिन मान लो अगर इसका 80 था, इसका 20 था, तो 100 हो गया टोटल। अब हम 10% तक अलाउ कर रहे हैं तो 100 का 10% हुआ भाई साहब 10, तो कह रहे थे 10 लाख तक होता तो चलता, लेकिन ये 10 से 20 पहुंच गया है तो इसका मतलब आप सर्विस में ज्यादा डील कर रहे हैं, अब आप इसके लिए एलिजिबल नहीं रह जाएंगे। तो अगर आपका service component in total, in total turnover 10% तक लिमिटेड है तो चलेगा, you are eligible for the scheme, for the composition scheme. ठीक है, तो 10% और 5 लाख पूरा फॉर्मूला इस प्रकार से है, विच एवर इज हायर, वहां तक अगर आपका लिमिटेड है तो चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद में और क्या बोलते हैं एलिजिबिलिटी को लेकर, <clears throat> और बोलते हैं मालिक एलिजिबिलिटी को लेकर यहां पर कि सुनो हमारी बात, कह रहे क्या सुने बताओ, हाँ कह रहे सुनो और सुनो हमारी बात यहां पर आकर आप, हाँ कि और कौन व्यक्ति एलिजिबल नहीं रहेंगे। हाँ जी, एक तो ये हो गया, तो ये आगे जी कि रेस्टोरेंट सर्विस वाले अलाउड है, छोटी मोटी लिमिटेड वैल्यू सर्विस वाले अलाउड है, इंटरेस्ट वाले अलाउड है। एक supplier of non taxable goods अगर आप हैं, नॉन टैक्सेबल गुड्स शराब वगैरह में, तो भी आप कॉम्पोजिशन के लिए एलिजिबल नहीं है। Person who supply goods through e commerce operator, अगर आपका फ्लिपकार्ट वगैरह के थ्रू आप गुड्स वगैरह बेचते हैं तो भी आप एलिजिबल नहीं रहेंगे। और आप जानते हैं कि अगर आपका फ्लिपकार्ट वगैरह से गुड्स वगैरह बेचने का कारोबार है तो वैसे भी आपको मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है और आप कॉम्पोजिशन स्कीम के लिए बिल्कुल भी हकदार नहीं रह जाएंगे। ये बात मैं आपको यहां पर बताना चाहता हूं। ठीक है जी, यस सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं, पान मसाला, टोबैको एटसेट्रा, टिप टिप बरसा पानी, टोबैको, आइसक्रीम, पान मसाला और एरेटेड वाटर, तो यहां पर basically government want more control, that's why government इन लोगों को भी कॉम्पोजिशन का लाभ नहीं देती है। और कैजुअल टैक्सेबल पर्सन और जो बंजारे हैं इनको सरकार घेरना चाहती थी हर हालत में, तो ये भी आपके यहां के लिए अलाउड नहीं रहेंगे। छह व्यक्ति ऐसे हैं जिनको कि कॉम्पोजिशन स्कीम का लाभ नहीं दिया जाएगा। 2019 में गुड्स फोकस्ड स्कीम को देखते हुए सर्विस फोकस्ड कॉम्पोजिशन स्कीम का निर्माण किया गया। दोनों स्कीम में क्या अंतर है वो मैं आपको बताता हूं। इसके अलावा बाकी दोनों के दोनों प्रोविजन एकदम सेम है। जो अंतर है वो मैं आपको बता दूं। गुड्स फोकस्ड स्कीम किसके लिए अवेलेबल होती है? It is available for whom sir? ये उनके लिए अवेलेबल है persons exclusively engaged in the business of goods. Goods focused वाली गुड्स में है, लेकिन इंटरेस्ट वाली सर्विस है, चलेगा। अदरवाइज सर्विस 10% या 5 लाख तक है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। रेस्टोरेंट है, चलेगा। सर्विस फोकस्ड वाली स्कीम किनके लिए है? जो एक्सक्लूसिवली सर्विस में डील करते हैं वो यहां पर आ जाएंगे, बिल्कुल ठीक है। जो मान लीजिए सर्विस के साथ साथ गुड्स में भी डील कर रहे हैं, गुड्स में भी डील करते हैं, सर्विस में भी डील करते हैं, लेकिन सर्विस पोर्शन उनका थोड़ा ज्यादा है, टेन परसेंट से ज्यादा है, तो वो यहां पर आकर इनको बेनिफिट मिल जाएगा। ध्यान दीजिए एक सौ पचास लाख वाली स्कीम है और ये पचास लाख वाली स्कीम है, यानी कि तुलनात्मक देखा जाए तो ये पनीर की सब्जी है और ये आपकी आलू की सब्जी है। तो जो पनीर की सब्जी जिसको नहीं मिली उसको आलू की सब्जी दे देंगे, लेकिन कुछ ऐसे भी प्राणी हैं जिनको ना पनीर मिलेगा ना आलू मिलेगा, भूखे मरेंगे। भूखे मरने वालों में ये इंटरस्टेट वाले, casual taxable person, e commerce operator वगैरह, ये इन्हें कुछ नहीं मिलेगा, ये भूखे मरेंगे। लेकिन कुछ ऐसे भी थे जैसे ये वाले अच्छे बच्चे थे ये, कि अगर गुड्स के साथ साथ छोटी मोटी सर्विस देते हो तो पनीर मिल जाएगा, लेकिन सर्विस एलिमेंट तुम्हारा ज्यादा है तो फिर वो सर्विस फोकस्ड जो आपकी स्कीम है कॉम्पोजिशन की, फिर आप वो लीजिएगा, वो आपको यहां पर अवेलेबल करवा दी जाएगी। परसेंटेज यहां पर छह परसेंट है, यानी कि तीन प्लस तीन, three percent for CGST, three percent for SGST, कुल मिलाकर परसेंटेज आपकी छह परसेंट यहां पर आ जाती है वैसे करके। ठीक है सर जी। और <clears throat> बाकी अम, हमारी यहां पर बात होगी और उसमें बोलते हैं कि टर्नओवर प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में यहां पर लिमिट आती है एक सौ पचास लाख पचहत्तर लाख की, लेकिन यहां पर आती है आपकी पचास लाख की। If your turnover in preceding financial year was limited to fifty lakh rupees then you are eligible in current financial year up to fifty lakh rupees. अगर आप सर्विस सेक्टर से ताल्लुकात रखते हैं तो पचास लाख तक आपको यहां पर दे दिया गया है। रेस्ट ऑफ द प्रोविजन दोनों स्कीम के कॉमन है, जैसे कि मान लीजिए पैन बेस्ड स्कीम है, ऑल इंडिया बेसिस पर चुनाव किया जाता है, बाकी सारा आपका ज्यों का त्यों ही रखा जाता है। तो इस प्रकार से आपकी ये कॉम्पोजिशन स्कीम भी यहां पर आकर मालिक समाप्त हो जाती है, ऐसे करके हमारी बात करी जाती है। ठीक है, और आगे बात होती है अब आपके लिए रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म की। तो क्या आप इसके लिए तैयार हैं? हाँ सर जी, हम तो तैयार हैं। तो चल मेरे बच्चा जी मालिक, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के अंदर बात करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये होता है कि आखिरकार रिवर्स चार्ज होता क्या है। तो जहां पर रेसिपिएंट आदमी को जीएसटी भरना पड़ जाए इंस्टेड ऑफ सप्लायर, तो उसे हम रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के नाम से जानते हैं। अगर इसके हम मूल की बात करें, ओरिजिन की बात करें, तो ये जन्म कहां से लेता है, तो हमारे पास चार्जिंग सेक्शन नाइन थ्री आता है और नाइन फोर करके आता है सीजीएसटी एक्ट का, जो कि रिवर्स चार्ज के प्रोविजंस की बात करता है। One of the notification issued under uh, section number nine sub section three and uh, इसमें lots of services, approximately बीस एक सर्विसेज एंड सात आठ गुड्स आपके, यानी अप्रोक्सीमेटली पच्चीस से तीस मान के चले गुड्स और सर्विसेज यहां पर बताए गए हैं जिन पर कि आरसीएम लगाया जाएगा। हालांकि गुड्स के ऊपर का आरसीएम तो सिलेबस का हिस्सा नहीं है। यहां पर बोलता है नाइन फोर के अंदर कि जब जब सप्लायर आदमी अनरजिस्टर्ड होता है और जो रेसिपिएंट है वो एक रजिस्टर्ड आदमी है तो आरसीएम लगा दिया जाता है। लेकिन ये सिर्फ आपका जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर है उसी के ऊपर आपका लागू करवाया जाता है।
तो किस प्रकार से नाइन थ्री के तहत पावर लेकर सरकार ने यहां पर नोटिफिकेशन डाली है, आइए उसका अध्ययन करते हैं। तो ये जो गुड्स वाले हैं आरसीएम, ये तो सिलेबस में नहीं है, लेकिन हम बात करते हैं आपसे यहां पर आकर मालिक बात करते हैं, आप आ जाओ हमारे साथ में एंड <coughs> यस यस आप यहां पर आ जाइएगा <coughs> रिवर्स चार्ज के अंदर यहां पर आ जाइए। तो यहां पर सबसे पहले ये कहा जा रहा है कि गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी की सर्विसेज, तो जीटीए एक सर्विस है, सप्लायर गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी होती है, रेसिपिएंट वो व्यक्ति जो भाड़ा देगा वो रेसिपिएंट बना दिया जाता है। और जहां तक सवाल है कि इसका ओरिजिन डेस्टिनेशन कैसे निकालते हैं, तो ओरिजिन तो जहां पर सप्लायर की लोकेशन है वही आएगी, और इसका जो डेस्टिनेशन बनता है तो उसमें निर्भर करता है कि बी टू बी ट्रांजैक्शन है तो रेसिपिएंट की लोकेशन, और अगर बी टू सी ट्रांजैक्शन है तो जो उसका लोडिंग पॉइंट होता है वहां पर इसका प्लेस ऑफ सप्लाई बनाया जाता है, अकॉर्डिंगली इंट्रा इंटर डिसाइड करते हैं। लेकिन ध्यान दीजिएगा, अगर दोनों पार्टी इंडिया में ही है और सेक्शन 12 लग रहा है, लेकिन डेस्टिनेशन अगर इंडिया के बाहर जा रहा है तो वहां पर एक प्रोवाइजो आता है, उस प्रोवाइजो के मुताबिक नाउ सर्विस का जो डेस्टिनेशन है वो रेसिपिएंट की लोकेशन पे लाके रखवा दिया जाएगा। लेकिन यहां पर गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी की हम बात अपनी करके चल रहे हैं और इसमें कुछ एक अपनी एग्जम्पशंस भी आती हैं जो कि गेट नंबर 5 से बाहर हो जाती हैं। अगर कोई चीज एग्जेम्प्ट हो गई तो ऑब्वियस सी बात है उस पर जीएसटी भरने की नौबत ही नहीं आएगी। अगर हम अपने मेन डायग्राम के मुताबिक देखकर चलें तो इस समय हम कहां पर खड़े हुए हैं, मतलब पहले 5 गेट से बाहर नहीं गए, ये गुड्स भी है, सर्विस भी, ये गुड्स या सर्विस भी है, सप्लाई भी है, इंट्रा इंटर भी है, टैक्स पर्सन भी है, एग्जम्पशन में भी नहीं आता है, कंप्यूट भी कर लिया है, तो अब यहां पर खड़े हैं कि भैया जीएसटी का पेमेंट कौन करेगा ये बताइए, इस मोमेंट पे खड़े हैं। अगर हम यहां खड़े हैं तो इसका मतलब साफ है कि हम एग्जम्पशन से बाहर नहीं गए हैं। अगर कोई चीज एग्जम्पशन से बाहर निकल जाती है, एग्जिट कर जाती है, तो उस पर ना तो जीएसटी कंप्यूट होगा और ना ही ये नौबत आएगी कि जीएसटी का पेमेंट कौन करेगा, राइट। तो if anything is exempted and remove from gate number 5 then no question that who will pay the GST amount to the government. तो इस प्रकार का वहां पर क्वेश्चन ही पैदा नहीं होता है। ठीक सर जी। तो यहाँ जीटी के संबंध में बहुत सारी एग्जम्पशंस भी हम देखते हैं कि लाइक एक तो 1000 और 1500 वाली एग्जम्पशन है, दूसरा रिलीफ मटेरियल, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस हो गया, आटा, दाल, चावल, तो इस प्रकार की बहुत सारी चीजें हैं जो अगर जीटीए के माध्यम से ढोई जाती हैं तो वहां पर जीएसटी को एग्जेम्प्ट कर दिया जाता है। दूसरी बात यह भी निकल के आती है कि अगर जीटीए की जो सर्विस है वो किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन को दी जाती है तो भी जीएसटी एग्जेम्प्ट हो जाता है, या फिर जीएसटी जीटीए की सर्विसेज एक ऐसे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को दी जाती हैं जो कि रजिस्टर्ड तो है लेकिन only as a TDS deductor. जैसे होता है ना कि हम आपसे प्यार तो करते हैं बट एज ए एज ए क्या, एज ए फ्रेंड। <laughs> हाँ, तो वहां पर वो सामने वाला रजिस्टर्ड व्यक्ति तो है, but as a TDS deductor है बस वो वैसे करके। तो बेसिकली टीडीएस की जिम्मेदारी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स पे होती है। तो कुछ government department like income tax department है, तो उसका अपना खुद का as a tax payer registration तो नहीं है, but as a TDS deductor registration है। तो जीटीए की सर्विस इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को दी जाएगी, तो उस पर एग्जम्पशन दे दी जाती है। जहां पर एग्जम्पशन मिल गई वहां पर जीएसटी भरने की बात ही नहीं आती है। अच्छा जी, उसके बाद में आगे बोलते हैं कि ठीक है, क्या लगेगा यहां पर, आरसीएम लगेगा या एनसीएम लगेगा। तो यहां पर दो बातें करी जाती हैं। नंबर एक, एक कॉन्सेप्ट आता है कोल्ड कॉफी विद आइसक्रीम और एक आता है cold coffee without ice cream. सबसे पहले आप ये चेक करो कि आपका रेसिपिएंट आदमी कौन है। <clears throat> आपका रेसिपिएंट आदमी कौन है, क्या वो एक कंपनी है, क्या वो एक ऑर्गेनाइज्ड पर्सन है, क्या वो एक रजिस्टर्ड पर्सन है, क्या वो एक पार्टनरशिप फर्म है, रजिस्टर्ड हो या ना हो। अगर रेसिपिएंट मौजूदा व्यक्ति, क्योंकि आरसीएम लगाने से पहले हमें दो बिंदुओं पर विचार करना होगा। नंबर एक, जिस रेसिपिएंट से हम मांग रहे हैं क्या वो देने योग्य है, क्योंकि मांगो उसी से जो दे दे खुशी से, ऐसा तो प्रभु ही है। तो क्या वो, दूसरी, क्या वो ढूंढा जा सकता है, क्या वो ट्रेसेबल है, क्या वो टैक्सेबल टेरिटरी में है। अगर मान लीजिए रेसिपिएंट आपका नॉन टैक्सेबल टेरिटरी में बैठा, तो ऐसी की तैसी क्या आप उसे जीएसटी ला सकते हो? नहीं ला सकते यार, हंसने की बात थोड़ी ना, नहीं ला सकते। तो वो आपके कंट्रोल में होना चाहिए, जिसे ढूंढा जा सके कुछ ऐसा व्यक्ति होना चाहिए, तो ही जीएसटी की बात कर सकते हैं, वरना नहीं करेंगे जीएसटी की बातें। ठीक है, तो अगर रेसिपिएंट मौजूदा व्यक्ति है तो आरसीएम लगाया जा सकता है। और जब आरसीएम लगेगा तो जीएसटी का रेट होगा, आरसीएम जब जब लगेगा तो जीएसटी का रेट होगा पांच परसेंट, और ऑब्वियस सी बात है सप्लायर की आउटपुट लायबिलिटी नहीं बनेगी, तो नो आईटीसी टू सप्लायर, और सप्लायर को कोई किसी प्रकार का वहां पर आईटीसी अवेलेबल नहीं हो पाएगा अगर सप्लायर जीटीए रेसिपिएंट हो गया। आरसीएम लग रहा है तो पांच परसेंट का रेट लगेगा और सप्लायर को अपना कोई आईटीसी अवेलेबल नहीं होगा। लेकिन जब आरसीएम लग रहा होता है तो यहां पर एक यूटर्न, एक ऑप्शन दिया जाता है। हालांकि ऐसा यूटर्न या ऑप्शन सिर्फ दो ही सर्विस में मिलता है, एक जीटीए वाली में और एक आपका बुक्स की कॉपीराइट वाले में, कि यहां पर सप्लायर चाहे तो, if supplier wish, अगर उसकी इच्छा है तो ऐसा हो सकता है कि यहां पर एनसीएम लगाया जा सकता है। सप्लायर खुद कहता भैया मैं दे दूंगा, चिंता मत करो मैं दूंगा। अगर आप दोगे जीएसटी आप भरोगे तो एनसीएम लगेगा, एनसीएम लगेगा तो आपको आईटीसी मिलेगा, और आईटीसी भी आपको मिलेगा तो जीएसटी का रेट बारह प्रतिशत यहां पर हो जाएगा। जीएसटी का रेट बारह प्रतिशत, यानी कि मोटी मोटी बात यह कि बारह percent with ITC, पांच परसेंट विदाउट आईटीसी, यानी cold coffee with ice cream है तो एक सौ बीस रुपए की, और cold coffee without ice cream है तो पचास रुपए की है। ठीक है जी।
दूसरा, अगर मान लीजिए आपका रेसिपिएंट आदमी रजिस्ट ये ऑर्गेनाइज सेक्टर से ताल्लुकात नहीं रखता है, क्योंकि आरसीएम की बात तो तभी आएगी ना, अगर वो ताल्लुकात नहीं रखता है तो फिर एनसीएम ही लगेगा और एनसीएम के अंदर सप्लायर को ही जीएसटी भरना पड़ेगा। और जब जब सप्लायर जीएसटी भरेगा तो जीएसटी का रेट 12% होगा और सप्लायर को अपना करस्पॉन्डिंग आईटीसी अवेलेबल हो जाएगा। तो रिमेंबर, पहले ये चेक करो क्या आरसीएम की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा हो रहा है कि नहीं हो रहा। अगर हो रहा है तो यहां आ जाओ, नहीं हो रहा तो यहां आ जाओ, नहीं हो रहा तो एनसीएम 12% विद आईटीसी टू सप्लायर। और आरसीएम का क्राइटेरिया पूरा हो रहा है तो दो बातें हैं, आरसीएम फाइनली लग भी सकता है या सप्लायर चाहे तो एनसीएम भी लगवा सकता है। अगर एनसीएम लगवाया तो वही 12% विद आईटीसी, और अगर आरसीएम ही लगा फाइनली तो फिर 5% का जीएसटी का rate and without ITC to supplier यहां पर रखवाया जाता है। आगे बात करते हैं लीगल सर्विसेज की। लीगल सर्विस में तीन चीज आपकी आती हैं। उन तीन चीजों में क्या आता है, एडवाइस हो, कंसल्टेंसी हो, रिप्रेजेंटेशनल सर्विसेज हो या असिस्ट करने वाली सर्विसेज आपकी आ रही हो। असिस्ट करने वाली सर्विस का मतलब असिस्टेंस, असिस्टेंस दे रही हो वो, वो सर्विसेज आपकी। आरसीएम की नोटिंग हालांकि यहां पर है मेरे पास में, वो आपकी असिस्ट कर रही होती है, तो उस प्रकार की सर्विसेज को हम यहां पर बोलकर चलते हैं। असिस्टेंस वाली सर्विसेज का नाम मालिक दे दिया जाता है, ऐसे करके बात बोल दी जाती है। हम्म, असिस्ट करने वाली जो सर्विसेज होती हैं, जैसे कि रिटर्न फाइल कर देना या फिर और छोटे मोटे काम कर देना, तो वो सब आपके इसी कैटेगरी के अंदर यहां पर आ जाते हैं। ठीक है सर जी, वो सभी आपके इसी कैटेगरी के अंदर यहां पर आ जाते हैं। ठीक है, तो ये अपना जीटीए का मैंने पूरा अपनी नोटिंग प्रॉपर तरीके से करवाई थी, ऐसे करके एनसीएम आरसीएम को लेकर। लीगल सर्विस में यहां आपका ये आ जाता है। तो लीगल सर्विस के अंदर बोला जाता है मालिक, <clears throat> लीगल सर्विस के अंदर एडवाइस, कंसल्टेंसी, रिप्रेजेंटेशनल सर्विसेज की हम बात करके चलते हैं। एग्जम्पशन मिलती है क्या लीगल सर्विस में? हाँ, अगर लीगल सर्विसेज दी जा रही हो किसी नॉन, किसी नॉन बिजनेस एंटिटी को दी जा रही हो, ठीक है, या फिर किसी बिजनेस एंटिटी को दी जा रही हो, लेकिन वो बिजनेस एंटिटी गरीब है, यानी कि प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में जो उसका जो टर्नओवर है वो आपका कम पड़ता है, वो बेसिकली कम पड़ता है, तो वैसे वाले मामले के अंदर हम बोलते हैं कि भाई रजिस्टर्ड तो वो होगी नहीं, रजिस्टर्ड होगी नहीं तो रिवर्स चार्ज में जीएसटी दे नहीं सकती है। जब रिवर्स चार्ज दे नहीं सकती है, एडवोकेट साहब उनसे सरकार को भरोसा नहीं कि जीएसटी दे भी देंगे, तो सर सप्लायर से ना ले पा रहे ना रेसिपिएंट दे पाएगा, तो ऐसे के तैसे में जान दो, एग्जम्पशन दे दो। लेकिन अगर सामने, अ, बिजनेस एंटिटी है लेकिन वो अमीर बिजनेस एंटिटी है, तो वैसे वाले मामले के अंदर वो बोलते हैं कि ठीक है, तो फिर वहां पर जीएसटी ले लिया जाएगा और वहां पर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म आपका लगा दिया जाएगा। सर्विस ऑफ आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल, इसके बारे में भी वैसा ही बोला जाता है कि आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल की सर्विस है। नॉर्मली इस पे एग्जम्पशंस होती है वही कि अगर service provided to non business entity या फिर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को दे रहे हो तो ये सामने अनरजिस्टर्ड आदमी है सारे के सारे, जीएसटी मिल नहीं पाएगा आरसीएम में, इसलिए एग्जम्पशन में डाल दिया। दूसरा, अगर गरीब बिजनेस एंटिटी है तो वहां भी अनरजिस्टर्ड जीएसटी मिल ना पाएगा तो एग्जम्पशन में डाल दिया। लेकिन सामने अगर अमीर बिजनेस एंटिटी है जहां से जीएसटी आसानी से मिल सकता है तो वैसे वाले मामले के अंदर उन्होंने कहा कि ठीक है भैया जी, यहां पर जीएसटी लेंगे और यहां पर आरसीएम लगाया जा सकता है। तो सेम जैसे लीगल सर्विस का था, सेम आपका आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल का भी वैसा ही यहां पर ट्रीटमेंट दिया जाता है। उसके बाद में आते हैं स्पॉन्सर <coughs> शिप की सर्विसेज है। अगर खेलों के संबंध में स्पॉन्सरशिप की सर्विस की बात करते हो तो वो आपकी एग्जेम्प्ट कर दी जाती है। और दूसरा, अदरवाइज में स्पॉन्सरशिप की बात हो रही तो ध्यान दीजिए, अगर सामने कोई बॉडी कॉर्पोरेट है या फर्म है बेसिकली, तो बॉडी कॉर्पोरेट फर, फर्म के अंदर आपकी एलएलपी भी शामिल होती है, तो कोई फर्म है या कंपनी है तो फिर वैसे वाले मामले में आरसीएम लगेगा, लेकिन अदरवाइज है कोई इंडिविजुअल है तो फिर वहां पर एनसीएम यानी कि फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म भी लगाया जाएगा। तो आरसीएम तब लगेगा जब सामने स्थिति ये है। अगली बात करते हैं सर्विस ऑफ गवर्नमेंट की। जो गवर्नमेंट की सर्विस होती है आप जानते हो कई सारी गवर्नमेंट की सर्विस को सप्लाई ही नहीं माना जाता है। जैसे गवर्नमेंट अगर लाइसेंस दे रही है अल्कोहलिक लिकर का, उसे सप्लाई नहीं माना जाता है, या 243 जी डब्ल्यू के अंदर जो सर्विस आती है उनको सप्लाई नहीं मानते हैं, है ना। फिर ढेर सारी एग्जम्पशंस भी दे रखी हैं 243 जी और डब्ल्यू को लेकर दे रखी हैं, like like government to government department service दी जाती है वहां पर एग्जम्पशन आती है, गवर्नमेंट नॉन बिजनेस एंटिटी को सर्विस देती है वहां पर एग्जम्पशन है, गवर्नमेंट किसी ऐसी बिजनेस एंटिटी को सर्विस देती है जिसका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में टर्नओवर लिमिटेड है 10 20 40 तक, वहां पर एग्जम्पशन दी जाती है। पांच हजार रुपए तक की स्मॉल सर्विस दे रही है सरकार, वहां पर एग्जम्पशन दी जाती है। स्पेक्ट्रम के संबंध में एग्जम्पशन है, कोल माइन के संबंध में एग्जम्पशन है, किसानों को दी जाने वाली नेचुरल रिसोर्स की सर्विस है वो एग्जम्पशन है, driving licence, passport, visa etcetera, इतनी सारी एग्जम्पशंस सरकार की भरी पड़ी हैं। लेकिन फिर भी इतना से बचने के बावजूद भी अगर कुछ टैक्सेबल है तो उसका टैक्स कौन भर के चलेगा। तो यहां पर अगर पीवीटी की सर्विस है यानी कि पोस्ट ऑफिस की है, आज के जमाने के नॉन गवर्नमेंट को दी जाने वाली सर्विस टैक्सेबल होती है to maintain parity with the government departments but to the with the private players. तो अगर वैसी वाली बात यहां पर कही जा रही है ना मालिक, तो ऐसे वाले केस में हम बोलकर चलते हैं कि ठीक है पीवीटी, वी का मतलब था वेसल एयरक्राफ्ट संबंधी सर्विसेज और टी का मतलब था transportation of goods and passenger, ये पीवीटी की सर्विस है।
डेलिबरेटली है, यहां पर आरसीएम लग नहीं सकता। कैसे? मान लीजिए पोस्ट ऑफिस की सर्विस पर टैक्स लगता है, लेकिन पोस्ट ऑफिस सर्विस लेने के लिए कोई आम आदमी जा रहा है तो क्या उस आम आदमी से रिवर्स चार्ज में जीएसटी लिया जा सकता है? The answer is no. लेकिन टैक्स लगाना भी जरूरी है to maintain the parity between the private and government players. तो वैसे वाले मामले में जीएसटी तो लगेगा पर आरसीएम नहीं लग पाएगा प्रैक्टिकली, तो यहां पर एनसीएम लगेगा, सरकार को खुद जीएसटी भरना होगा पीवीटी वाली सर्विसेज के ऊपर। उसके बाद में रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी की हम बात करते हैं तो ये भी अपनी टैक्सेबल होती है if it is given by the government. लेकिन इसमें दो बातें आती हैं, अगर ये बी टू बी ट्रांजैक्शन आपकी हो रही है तो सामने वाला व्यक्ति जीएसटी भरने को तैयार है, दे सकता है, मांगो उसी से जिद खुशी से, तो यहां पर रिवर्स चार्ज लग जाएगा। लेकिन अगर ये बी टू सी ट्रांजैक्शन आपकी बनती है तो इस वाले मामले के अंदर सरकार खुद यहां पर जीएसटी का पेमेंट कर देगी। तो ये बात अपनी यहां पर मालिक निकल के आती है। अदरवाइज सर्विसेज के अंदर आपका आरसीएम ही लगाया जाएगा, रेसिपिएंट को ही जीएसटी का पेमेंट करना पड़ जाएगा। आगे बात करते हैं टीडीआई और टीडीआर और एफएसआई की बात करते हैं। तो इसमें होता क्या है टीडीआर एफएसआई के अंदर कि यहां पर एक सप्लायर है, मान लीजिए मेरे पास एक जमीन का टुकड़ा है, लैंड का है, सामने यहां पर एक बिल्डर है, प्रमोटर बैठा हुआ है, ठीक है। उस जमीन के इनके मेरे बीच में कोलैबोरेशन होता है कि मैंने इनको डेवलपमेंट राइट दे दिया, transfer of development right TDR मैंने इनको दे दिया, इसके बदले ये मुझे कंस्ट्रक्शन की सर्विस यहां पर दे देंगे, ठीक है। और कंस्ट्रक्शन की सर्विस मिलने के बाद यहां पर एक प्रॉपर्टी बनकर तैयार हो जाएगी और इस प्रॉपर्टी को मैं बेच दूंगा, चूंकि प्लॉट मेरे नाम पर था तो प्रॉपर्टी भी मेरे नाम पर ही होगी। तो यहां पर ट्रांजैक्शन कितनी होगी, टीडीआर एक ट्रांजैक्शन मेरी हो गई, ये कंस्ट्रक्शन सर्विस दूसरी ट्रांजैक्शन होगी और तीसरी ट्रांजैक्शन यहां पर यह हो जाएगी कि मैं प्रॉपर्टी को बेच दूंगा। जहां तक सवाल है कंस्ट्रक्शन सर्विस का, तो कंस्ट्रक्शन सर्विस में सप्लायर आदमी बिल्डर है, ये रेसिपिएंट है, ये जीएसटी के दायरे में आएगी, construction service liable to GST हो जाएगी। लेकिन ट्रांजैक्शन वन और ट्रांजैक्शन नंबर थ्री और वन के बीच में से कोई एक ट्रांजैक्शन ही, इनमें दोनों में से कोई एक ट्रांजैक्शन ही जीएसटी के दायरे में जाएगी, क्योंकि ट्रांसफर ऑफ डेवलपमेंट राइट भी कहीं ना कहीं बिल्डिंग का ही एक हिस्सा है, उसी की वैल्यू का पार्ट होता है। अगर मान लीजिए यहां पर सबसे पहले आप इसे चेक करो कि क्या प्रॉपर्टी बनते बनते बिकी या बनने के बाद बिकी। अगर प्रॉपर्टी बनते बनते बिकी है, sale of under construction property है, तो यहां पर यह आपकी जीएसटी के दायरे में आती है, ठीक है, ये आपकी जीएसटी के दायरे में, ये आपकी मालिक जीएसटी के दायरे में आ जाएगी। अगर ये जीएसटी के दायरे में आएगी तो फिर वैसे वाले मामले के अंदर हम यहां पर टीडीआर के ऊपर जीएसटी नहीं लगाएंगे। जब टीडीआर पे जीएसटी नहीं लगाएगा, एग्जेम्प्ट हो जाएगा, तो फिर इस पर आरसीएम या एनसीएम का सवाल ही पैदा नहीं होगा। लेकिन अगर कंप्लीटेड प्रॉपर्टी की सेल हुई है तो वैसे वाले मामले के अंदर प्रॉपर्टी पर जीएसटी नहीं आएगा, तो वैसे वाले मामले के अंदर हम जीएसटी टीडीआर या एफएसआई पर जीएसटी अपना लगा देंगे। और जब जब ये जीएसटी लगेगा तो ये बंदा तो बेसिकली लैंड ओनर है, तो जरूरी नहीं कि इसका जीएसटी में रजिस्ट्रेशन रहा होगा। तो जब यहां पर जीएसटी लगेगा तो ये वाला जीएसटी आरसीएम में लगाया जाएगा, यानी कि जो बिल्डर आदमी है इसको जीएसटी का पेमेंट करना पड़ेगा। तो ट्रांजैक्शन वन और थ्री में से किसी एक पर ही जीएसटी अपना लगाया जाएगा। बिल्डिंग पर नहीं लगा है तो टीडीआर पर आएगा और वो भी रिवर्स चार्ज के अंदर आएगा। सेम रीजनिंग आपकी अगले वाले की है।
लॉन्ग टर्म लीज वाले के सेम अपनी रीजनिंग, जैसे टीडीआर की रीजनिंग थी वैसे ही इसकी यहां पर है कि जो प्रमोटर यानी कि जो बिल्डर आदमी है वो यहां पर जीएसटी का पेमेंट करके चलेगा। आगे बोलते हैं डायरेक्टर के संबंध में। डायरेक्टर के संबंध में आप भली भांति जानते हैं कि जो आपका होल टाइम डायरेक्टर होता है वो तो जीएसटी की दुनिया से बाहर है, लेकिन जो पार्ट टाइम डायरेक्टर उसमें अगर गवर्नमेंट बॉडी का डायरेक्टर है तो वो गेट नंबर दो यानी सप्लाई ही नहीं माना जाता है, लेकिन अदरवाइज है तो उसको सप्लाई माना जाएगा और वो अपना जीएसटी के दायरे में यहां पर आ जाता है और उस पर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगाया जाएगा, यानी कि company liable to pay GST, उसकी सिटिंग फी पर कंपनी जीएसटी का पेमेंट करेगी। लेकिन अगर एक डायरेक्टर है जो कि मान लीजिए ड्यूअल कैपेसिटी में काम करता है, वो एज एन एम्प्लॉय भी काम करता है और एज ए प्रोफेशनल भी कंपनी को सर्विस देता है, एज एन एम्प्लॉय अगर वो काम करके चल रहा है तो ऑब्वियस सी बात है वो तो सैलरी बन जाएगी, लेकिन एज ए प्रोफेशनल काम कर रहा है तो in the capacity of director कर रहा है तो ऑब्वियस सी बात है फीस मिलने पर आरसीएम लगेगा, और इन अदर कैपेसिटी कर रहा है एज एन इंडिपेंडेंट व्यक्ति की तरह काम कर रहा है तो मेरी ओपिनियन के अंदर उस पर एनसीएम लगाया जाएगा, जैसे कि नॉर्मल तरीके से बात करी जाती है। उसके बाद में आपके आगे आता है इंश्योरेंस एजेंट। कोई बड़ी बात नहीं, इंश्योरेंस एजेंट जो इंश्योरेंस कंपनी को सर्विस दे रहा है उस पर आरसीएम लगेगा। सिमिलरली रिकवरी एजेंट की सर्विस पर भी आरसीएम लगा दिया जाएगा। कॉपीराइट में दो बातें आती हैं। अगर डीएमए के संबंध में है ड्रामेटिक म्यूजिकल आर्टिस्टिक, अगर कॉपीराइट की बात हम करके चल रहे हैं, ड्रामेटिक म्यूजिकल और आर्टिस्टिक की अगर बात करी जा रही है तो क्या करवाया जाएगा? अगर ऐसी बात मालिक की जा रही है तो हम बताए देते हैं ड्रामेटिक, ड्रामेटिक म्यूजिकल और आर्टिस्टिक के रिस्पेक्ट में बात कर रहे हो तो जैसे मान लीजिए ए आर रहमान ने यहां पर धुन बना दी और यहां पर म्यूजिक कंपनी है टी सीरीज, तो यहां पर धुन इन्होंने दे दी, बदले में रॉयल्टी मिलेगी, तो रॉयल्टी के ऊपर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगाया जाएगा, यानी कि जो म्यूजिक कंपनी है इस पे जीएसटी का पेमेंट करके चलेगी। लेकिन अगर हम बात करके चलते हैं बुक्स के संबंध में, अमिताभ बच्चन जी ने किताब लिखी बागवान, जिसके पब्लिशर थे मूवी के अंदर आलोक राज मल्होत्रा, ये पब्लिशर हुआ करते थे, दस लाख का चेक दिया गया था रॉयल्टी के संबंध में, तो यहां पर भी आपका आरसीएम ही लगाया जाएगा रॉयल्टी के ऊपर। जो सर्विस देने वाला बंदा है बेसिकली <clears throat> जो सप्लायर कौन है यहां पर और रेसिपिएंट, रेसिपिएंट आपके ये हैं जो पेमेंट कर रहे हैं, तो रेसिपिएंट यानी आलोक राज मल्होत्रा यहां जीएसटी का पेमेंट करके चलेंगे, नो डाउट। मैं तो सारी बात लिंकेज में ही करके चलता हूं मालिक, लेकिन यहां पर एक यूटर्न दिया गया है जस्ट लाइक जीटीए की भांति कि नॉर्मली रेसिपिएंट जीएसटी का पेमेंट करेगा, but but a U turn position, लेकिन लेकिन अगर ऐसा है, पूछो कैसा है, लेकिन अगर ऐसा है, हम्म, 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 हाँ, लेकिन अगर ऐसा है कि हम्म, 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 हाँ, लेकिन अगर ऐसा है कि सप्लायर खुद कहता है, क्योंकि जैसे टैक्समैन की बात कीजिए, हजारों पर राइटर है भाई साहब, हजारों ऑथर है उसके पास में, तो हजारों व्यक्तियों का टैक्स वही टैक्समैन भरेगा, है मतलब थोड़ा बर्डनसम हो जाता है। तो यहां पे एक रिलैक्सेशन दिया गया कि अगर सप्लायर चाहे, अगर ऑथर चाहे कि वो खुद डिक्लेयर करे कि मैं, मैं जीएसटी का पेमेंट करने के लिए तैयार हूं, मैं जीएसटी का पेमेंट करने के लिए तैयार हूं, तो ठीक है भैया तू जीएसटी का पेमेंट कर सकता है। तो यहां पर एक यूटर्न वाली पोजीशन बनाकर दे दी गई है। I hope बात आपको समझ में आ गई होगी। नॉर्मली फर्स्ट फ्रंट पे आरसीएम ही लगेगा, रेसिपिएंट जीएसटी का पेमेंट करेगा, लेकिन यहां चाहे तो ऑथर भी जीएसटी का पेमेंट कर सकता है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ठीक है राधे, हाँ सर जी एकदम ठीक है। आगे बढ़ते हैं बाबू, कॉपीराइट से हम इस अपनी चर्चा को आगे लिए चलते हैं। तो यहां पर आगे आगे आता है service of overseeing committee, members of overseeing committee constituted by the Reserve Bank of India. देखिए, हालांकि मेरे विचार में जो मैं बताने जा रहा हूं, जो प्रोविजन दे रखा है, ये मेरे विचार में सही नहीं है। सही क्यों नहीं है उसके लिए भी एक कारण है दरअसल कि जो हमारी ये सर्विस होती है ना, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो भी सर्विस देता है आप जानते हो वो एग्जेम्प्टेड होती है। जो वो सर्विस लेता है, मान लीजिए इंपोर्ट ऑफ सर्विस बाहर से कर रहा है और फॉरेक्स से संबंधित सर्विस वो ले रहा है, तो वो भी आपकी एग्जेम्प्टेड होती है। Meaning there by by this इसका अपना कोई ना तो आरसीएम में लायबिलिटी बनती है ना एनसीएम में लायबिलिटी बनती है, अर्थात आरबीआई को जीएसटी का रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं है। अब एक होती है ओवरसीइंग कमेटी जो high transactions, high value transactions like 500 crore से ऊपर कोई लोन शोन कोई पार्टी मांग रही है तो उसके लिए आरबीआई के पास में आती है कि भाई लोन दें कि ना दें। आरबीआई कंसल्ट करता है एक खुद के द्वारा कॉन्स्टिट्यूटेड कमेटी से, जिसे ओवरसीइंग कमेटी के नाम से जानते हैं। तो उस पर वो कमेटी अपनी रिकमेंडेशन देती है आरबीआई को, देन आरबीआई आगे बैंक बैंक्स को सजेस्ट करता है कि क्या करना चाहिए। तो यहां पर जो भी पैसा आरबीआई देता है अपने ही द्वारा कॉन्स्टिट्यूट की हुई कमेटी को, तो इस पर बोल रहे हैं कि इस पर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगाया जाएगा, यानी कि आरबीआई जीएसटी का पेमेंट करेगा रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म में। लेकिन मेरे हिसाब में ये आपके एग्जम्पशन में होना चाहिए था और आरबीआई को जीएसटी के घेरे में नहीं लाना चाहिए था, पर मैं कुछ नहीं कर सकता, जो है सो है। आगे बात करते हैं डीएसए की। डीएसए, बीएफ, बीसी, दो तीन पॉइंट आपके इकट्ठे यहां पर निकलकर आ रहे हैं। तो ये जो आपके डीएसए ये वगैरह जो होते हैं ये क्या होता है, पहले समझिए, नाम अलग अलग है। डीएसए मतलब डायरेक्ट सेलिंग एजेंट अपना हो गया। ये क्या होते हैं जो लोन शोन करवाते हैं, आपके पास बहुत सारे कॉल आते रहते हैं, तो ये वो व्यक्ति होते हैं जो बैंक से आपको लोन वोन दिलवाते हैं। बैंक के लिए बेसिकली बिजनेस ले जाकर इन्होंने दिया और बैंक से इनको मिलता है एक कमीशन, एक परसेंटेज कमीशन का मिल जाता है, और जो कमीशन है यही इनके लिए इनकम होगा और इसके ऊपर ही जीएसटी का पेमेंट करना पड़ेगा। लेकिन अगर वो डीएसए जो है एक इंडिविजुअल कैपेसिटी में है तो वहां पर जो आपका ये बैंक है इसको जीएसटी का पेमेंट करना पड़ेगा। और अगर मान लीजिए जो आपका ये इंडिविजुअल ना होकर किसी और कैपेसिटी में, कोई कंपनी के रूप में, फर्म के रूप में है, है ना, लोन एजेंट जो है किसी और रूप में है, तो फिर वहां पर एनसीएम ही लगाया जाएगा। इसका कहने का मतलब क्या है मुझे बताइए, क्या बैंक ऐसे वाले डीएसए लोगों से बिजनेस लेना चाहेगा जो इंडिविजुअल कैपेसिटी में? The answer is no, क्योंकि उसके संबंध में बैंक को आरसीएम लग जाता है और बैंक की लायबिलिटी आ जाती है जीएसटी भरने की। तो बैंक कभी नहीं चाहेगा अपने कंप्लायंसेस को बढ़ाना। तो बैंक हमेशा ऐसे व्यक्तियों से ताल्लुकात रखना चाहता है जो कि ऑर्गेनाइज्ड फॉर्मेट में है। तो कहीं ना कहीं आरसीएम लगाकर बेसिकली सरकार ये मैसेज देना चाहती है कि भैया आप भी थोड़ा फॉर्म में आ जाइए, ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में आ जाइए, अदर देन इंडिविजुअल, यानी कि फर्म बनाओ, कंपनी बनाओ, जो भी है, ऐसे करके काम करते हो तो, तो आपके लिए थोड़ा सा सहूलियत रहेगी और कोई भी बैंक आपको बिजनेस देने में चूकेगा नहीं। आगे बात करते हैं बिजनेस फैसिलिटेटर। नाम से पता लगता है कि ये बिजनेस को फैसिलिटेट करने वाले यहां पर होते हैं मालिक। <clears throat> तो बिजनेस को फैसिलिटेट करते हैं, मतलब ये कोई अपने बैंक के बिहाफ पर कोई ट्रांजैक्शन नहीं ले रहे, ये तो सिर्फ फैसिलिटेट करते हैं बैंक को, तो इनको जो भी कमीशन मिलेगा उस पर भी जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। आगे आता है बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट। ये बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट क्या होता है कि हर गांव में बैंक की ब्रांच नहीं हो सकती, तो एक माइक्रो लेवल की रिटेल ब्रांच बैंक में खोली जाती है। बेसिकली कुछ इस तरह से दिखती है, एक माइक्रो लेवल की रिटेल ब्रांच बैंक में खोली जाती है। तो इसको ये क्या करता है, ये बैंक के बिहाफ पर ट्रांजैक्शंस अपनी आ, करते हैं। बेसिकली इंडिविजुअल लोग ही होते हैं जो छोटे मोटे दुकान चलाते हैं, चाहे परचूने की दुकान है, चाहे पीसीओ एसटीडी है या कुछ ऐसे, या फोटोग्राफी की दुकान है, तो ये बैंक के बिहाफ पर कुछ ट्रांजैक्शंस करते हैं अपने गली मोहल्ले या गांव के अंदर जो भी ट्रांजैक्शंस होती हैं। तो उनसे बैंक से मिलता है इनको कमीशन, और कमीशन के ऊपर जीएसटी आपका लगेगा या नहीं लगेगा। जीएसटी लगाया जाता है नो डाउट, अगर गांव से संबंधित है तो नहीं लगेगा, अर्बन संबंधित है तो जीएसटी इस पे लगाया जाएगा, और जीएसटी एनसीएम में लगेगा, इसमें आरसीएम ना लगेगा, क्योंकि इसके पीछे कारण है कि बैंक जब इस व्यक्ति पे भरोसा कर रहा है, मान लीजिए 10 लाख की ट्रांजैक्शन अगर होती है, तो 10 लाख की ट्रांजैक्शन पे कमीशन बनेगा बंदे का दस हजार रुपए, और दस हजार के कमीशन पे जीएसटी बनता है एक हजार आठ सौ रुपए का, राइट? Yes sir. तो जिस व्यक्ति पर बैंक ने 10 लाख तक का भरोसा कर लिया, जीएसटी डिपार्टमेंट क्या 1800 रुपए तक का भरोसा नहीं कर सकता क्या कि भाई हमें डर है कि तू पता नहीं जीएसटी भरेगा नहीं भरेगा? ऐसा नहीं होता है। तो यहां पर तो एनसी में लगाया जाएगा, लेकिन ये जो आपके बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट होते हैं ये अपने पीछे कुछ एक एजेंट्स अपॉइंट कर लेते हैं मालिक, ये अपने पीछे कुछ एक एजेंट्स अपॉइंट कर लेते हैं। उन एजेंट्स को जो कमीशन दिया जा रहा है उसके ऊपर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगाया जाता है, ठीक है, ऐसे करके। आगे आती है आपकी सिक्योरिटी सर्विसेज। तो सिक्योरिटी सर्विसेज ध्यान दीजिएगा, अब देखना यह होता है कि किन पे भरोसा है और किन पे भरोसा नहीं है। अब यहां पर एक सिक्योरिटी एजेंसी है, सिक्योरिटी एजेंसी हायर करती है एम्प्लॉइज को, तो एम्प्लॉय को तो सैलरी देती है वो, उस पर तो जीएसटी है ही नहीं, वो तो आपका सप्लाई नहीं बनेगा। लेकिन आगे जब सिक्योरिटी एजेंसी आगे सर्विसेज अपनी दे रही होती तो उस पर हमें चेक करना है कि वो सप्लाई भी है सर्विस भी है, लेकिन उस पर जीएसटी किस प्रकार से ट्रीट किया जाएगा। तो आपको देखना है कि अगर सप्लायर जो सिक्योरिटी एजेंसी है अगर वो है किस फॉर्म में, मतलब वो नॉन कंपनी है, सिक्योरिटी एजेंसी एक नॉन कंपनी, सिक्योरिटी एजेंसी एक नॉन कंपनी है मालिक, ठीक है जी। तो नॉन कंपनी पे सरकार को भरोसा कम होता है, और सामने जो सर्विस दे रहे हैं वो एक रजिस्टर्ड पर्सन को सर्विस दे रहे हैं, मौजूदा व्यक्ति को, उस पर भरोसा सरकार को पूरा जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड व्यक्ति है। अगर एक नॉन कंपनी के रूप में सिक्योरिटी एजेंसी रजिस्टर्ड व्यक्ति को दे रही है सर्विसेज जिसपे भरोसा सरकार को ज्यादा है, तो वहां पर आपका आरसीएम लगा दिया जाएगा।
लेकिन अगर ये किसी नॉन रजिस्टर्ड कंपनी को सर्विस दे रहे हैं तो इस पे भी भरोसा कम है, जो नॉन रजिस्टर्ड है सामने उस पे भी भरोसा कम है। जब दोनों पे भरोसा कम है तो फिर आरसीएम लगाने का कोई औचित्य नहीं बनता है। आरसीएम लगाने से कुछ नया नहीं मिल जाएगा तो भैया फिर तो सीधा सीधा गंगा को बहने दीजिए, फिर तो आप एनसीएम ही लगने दीजिए, फिर तो सिक्योरिटी एजेंसी के ऊपर ही बोलिए कि भैया तू ही आप जीएसटी भर दीजिए। लेकिन अगर ये आपकी सिक्योरिटी एजेंसी कंपनी के रूप में है, मतलब कंपनी के रूप में सरकार को अच्छा खासा भरोसा है, और जब सप्लायर पे भरोसा है तो भला किसी और के पास में क्यों जाए, फिर रेसिपिएंट के पास क्यों बिना बात को झांके। चाहे रेसिपिएंट आपका भरोसे वाला हो या ना हो, मेरा सप्लायर भरोसे वाला है तो मैं सप्लायर से ही जीएसटी ले लूंगा। तो अगर ये आपका सप्लायर सिक्योरिटी एजेंसी कंपनी है तो ऑलवेज एनसीएम लगेगा। सिक्योरिटी एजेंसी नॉन कंपनी है तो डिपेंड कीजिए सामने कौन है, सामने रजिस्टर्ड व्यक्ति है तो, तो आरसीएम है और अदरवाइज एनसीएम ही लगाया जाएगा। लेकिन एक विशेष बात आपको ध्यान रखनी चलनी है कि मान लीजिए सामने वाला, हमने कहा कि सामने वाला व्यक्ति रजिस्टर्ड है तो वहां पर आरसीएम लगेगा, लेकिन इसके दो एक्सेप्शन है कि सामने वाला रजिस्टर्ड रजिस्टर्ड तो है लेकिन कंपोजिशन स्कीम को लेकर बैठा है, ये रहा रजिस्टर्ड तो है लेकिन कंपोजिशन स्कीम को लेकर बैठा हुआ है, तो आप इनसे उम्मीद करोगे कि ये दूसरे का टैक्स भी खुद भरें। ये कंपोजिशन स्कीम में आते इसलिए क्योंकि ये कंप्लायंस से डर जाते हैं, ये अपने कंप्लायंस की पूर्ति नहीं कर पाते हैं, इसलिए यहां पर आते हैं ये। तो इसलिए कहा कि भैया हमें तो अपनी कंप्लायंस पूरी नहीं हो रही, दूसरे के कंप्लायंस क्या पूरे करेंगे हम। दूसरा, एक वो एक वो रजिस्टर्ड व्यक्ति जो सिर्फ टीडीएस डिडक्टर के रूप में ही रजिस्टर्ड है, जो otherwise not liable to pay GST है। तो मेरी बात ध्यान से सुनना, सिक्योरिटी एजेंसी जब नॉन कंपनी के द्वारा दी जाती है टू ए रजिस्टर्ड पर्सन तो वहां आपका लगता है रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म। लेकिन इस बात के दो एक्सेप्शन हैं। नंबर एक, नंबर एक एक्सेप्शन कि अगर सामने वाला रजिस्टर्ड तो है लेकिन वो कंपोजिट डीलर है, या फिर वो रजिस्टर्ड तो है लेकिन only as a TDS deductor है, प्यार तो करता है बट एज ए फ्रेंड, तो वैसे वाले मामले के अंदर आपका एनसीएम ही लगाया जाएगा। तो मैंने ये दो बात आपकी यहां पर इस प्रकार से लिखी हुई है, ऐसे करके ये हमारी सिक्योरिटी एजेंसी की बात यहां पर आकर हो जाती है मालिक। ठीक सर जी। उसके बाद में आगे आता है आपका यहां पर ये हो गया सिक्योरिटी एजेंसी हो गई। यहां पे आते हैं रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल और की बात यहां पर करी जाती है। तो इसके संबंध में मैं आपको बता देना चाहता हूं, रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल में दो प्रकार की बात मेरे बच्चा करी जाती है। एक वर्ड आता है आपका रेंटिंग का, दूसरा वर्ड आता है आपका, एक दूसरा वर्ड आता है आपका पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन का। तो आप देख सकते हैं कि पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन में आपको टैक्सी कुछ इस प्रकार से मिलती है, आप बैठते हैं और आपको पॉइंट टू पॉइंट बताना होगा यहां से आपको यहां जाना है, उसी हिसाब से आपसे चार्ज लिए जाते हैं। लेकिन यहां रेंट ए कार होता है बेसिकली, वहां चाबी ही आपको पकड़ा दी जाती है कि चाबी आपकी कहीं घूम कर आओ। तो यहां पर बेसिकली दो चीज ध्यान में रखी जाती है किराया चार्ज करने के लिए। एक, आप कितनी दूरी तय कर रहे हो, आप चाहो तो ओला उबर के ऐप पे जाके देख लेना कि आप पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस लेते हो या रेंट ए कार की, तो वहां पर किस प्रकार से किराया सेट किया जा रहा है आप जाकर चेक कर सकते हो। मैं क्लास में दिखाया भी था, लेकिन यहां पर रिवीजन क्लास है तो समय कम है, तो इसलिए यहां पर मैं नहीं दिखाऊंगा।
तो यहां पर जो किराया डिपेंड करता है वो दो चीजों पर कि आप कितने टाइम के लिए टैक्सी ले रहे हो और कितने किलोमीटर रन आपने किए हैं, इसे बोलते हैं rent, renting of motor vehicle. और जहां पर सिर्फ ये होता है आपका कि भाई डिस्टेंस ही आपका रखा जाता है, तो उसमें पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन के नाम से उसको जाना जाता है। पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन के संबंध में हम जानते हैं कई सारी एग्जम्पशंस भी दी जाती है, contract carriage, stage carriage etcetera. और इस पर जब भी जीएसटी लगेगा वो आपका आरसीएम में नहीं लगेगा, वो आपका भाई साहब एनसीएम में ही लगाया जाता है। तो पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन का आरसीएम से कोई किसी प्रकार का लेना देना नहीं है, या तो जीएसटी होगा नहीं और है तो एनसीएम में ही आएगा। लेकिन जब रेंटिंग ऑफ मोटर व्हीकल की बात करते हैं तो यहां पर कई सारी एग्जम्पशंस भी आपकी आती हैं। जैसे मान लीजिए बस या मिनी बस किसी लोकल अथॉरिटी को आप दे रहे हो किराए पर, इलेक्ट्रिक बसेस लोकल अथॉरिटी को दे रहे हो या फिर स्ट्रीट ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग को दे रहे हो, तो वहां पर कई प्रकार की आपने एग्जम्पशंस भी देखी थी। जहां तक सवाल है आपके आरसीएम और एनसीएम प्रोविजन का, तो वो किस प्रकार से हैं, तो यहां पर भी दो प्रकार की बातें होती हैं। नंबर एक, यहां दो मॉडल दिए गए हैं बना के, जो अच्छा लगे आप उसको अपनाइएगा और जो ना अच्छा लगे उसको छोड़ दीजिएगा। मॉडल वन क्या बोलता है, इसमें बोलते हैं भाई साहब <clears throat> एनसीएम मॉडल। मॉडल वन के अंदर आता है 12% विद फुल आईटीसी। पहला मॉडल यह है कि like cold coffee with ice cream और दूसरा है cold coffee without ice cream. Cold coffee with ice cream आपको 120 रुपए की मिलेगी और cold coffee without ice cream आपको 50 रुपए की मिलेगी। इसका मतलब क्या है कि if you are choosing the rate of 12% then always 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 model one में एनसीएम ही लगेगा, आरसीएम का कोई स्कोप मॉडल वन में नहीं है, what ever may happen. यहां 12% का जीएसटी का रेट लगेगा और आपको पूरा का पूरा आईटीसी यहां पर अवेलेबल हो जाएगा और ऑलवेज एनसीएम ही लगेगा, एनसीएम ही लगेगा। If you are choosing the rate of 12% then always NCM ही लगाया जाएगा। दूसरी बात, अगर आप यहां पर आते हैं 5% with no ITC, no ITC है लेकिन इसका एक एक्सेप्शन भी है, पार्शियल आईटीसी, ऐसे बोलना 5% विद पार्शियल आईटीसी। इनपुट का, कैपिटल गुड्स का, इनपुट सर्विस का नहीं मिलता, सिर्फ एक सर्विस का मिलता है, सिर्फ एक सर्विस का मिलता है और वो एक सर्विस का नाम है आपकी लाइक सिमिलर सर्विस। जैसे I am engaged in renting of motor vehicle services, if I am also taking such kind of services, तो ये सिमिलर सर्विस कही जाती है। तो मुझे सिमिलर जैसे को तैसा, जो जैसी सर्विस दे रहा है वो वैसे ही सर्विस ले रहा है, वहां तो उसे क्रेडिट मिलेगा, अदरवाइज में उसे क्रेडिट नहीं दिया जाएगा। ठीक है जी, तो सिर्फ एक ही मिलेगा, बाकी और कोई भी नहीं दिया जाएगा। तो यहां पर एनसीएम भी लग सकता है और आरसीएम भी लग सकता है। चेक कीजिए नॉन कंपनी है कि कंपनी है। अगर नॉन कंपनी यहां पर सप्लायर है या कंपनी सप्लायर, अगर कंपनी सप्लायर है तो कंपनी पे सप्लायर है तो कंपनी पे तो भरोसा सरकार को होता है। अगर कंपनी पे भरोसा है, सप्लायर पे भरोसा होता है, तो ऐसी की तैसी रेसिपिएंट जो मर्जी हो, भरोसे वाला हो या बिना भरोसे वाला हो, हमें फर्क ही नहीं पड़ता। अगर सप्लायर पे खुद भरोसा है तो एनसीएम ही लगाया जाएगा ऑलवेज। दूसरी बात, अगर मान लीजिए सप्लायर जो है हमारा वो नॉन कंपनी जिसपे भरोसा कम होता है, अब चेक करो सामने वाला कौन है, सामने वाला कंपनी है कि नॉन कंपनी है। अगर स... अरे बंद कैसे होता है ये, सामने वाला कंपनी है या नॉन कंपनी है, ये आपको वहां पर देखना होगा। अगर सामने वाला नॉन कंपनी है तो देने वाला भी नॉन कंपनी, सामने वाला भी नॉन कंपनी, तो वो ज्यादा बढ़िया थोड़ी ना जो उसे आप आरसीएम लगाओगे तो फिर एनसीएम ही रहने देना। लेकिन देने वाला नॉन कंपनी जिस पर भरोसा कम है और लेने वाला कंपनी जिस पर भरोसा अच्छा खासा है, तो वहां पर एक आरसीएम लगेगा। यानी कि सिर्फ डी सिचुएशन में ही आपका आरसीएम लगेगा। जब देने वाला नॉन कंपनी, लेने वाला कंपनी है, सिर्फ वहीं पर आपका आरसीएम लगाया जाएगा। आरसीएम के अंदर क्या होगा कि पांच परसेंट का जीएसटी का रेट होगा। ये मॉडल ही वो है, ये मॉडल ही वो है, पांच परसेंट जीएसटी का रेट होगा। अब चाहे एनसीएम लगे, तीन केस में ए बी सी डी में एनसीएम लगा है, बाकी डी केस के अंदर आपका आरसीएम लग रहा है। लेकिन मॉडल कौन सा पढ़ रहे हैं आप? मॉडल पढ़ रहे हैं आप पांच percent with partial ITC. Partial ITC मिल जाता है, लेकिन जब आरसीएम लग रहा है तो आप अच्छे से जानते हैं कि आरसीएम वाले केस के अंदर सप्लायर की तो इतनी सी भी लायबिलिटी नहीं होगी। जब सप्लायर की इतनी सी भी लायबिलिटी नहीं होगी तो ऑब्वियस सी बात है उसे इतना सा भी आईटीसी अवेलेबल नहीं हो पाएगा। माना कि मॉडल में पार्शियल आईटीसी मिल जाता है, बट इस आरसीएम के चलते हुए बंदा अदरवाइज कंडीशन को पूरा नहीं कर पा रहा है, जिसके चलते उसे इतना सा भी आईटीसी अवेलेबल नहीं हो पाएगा। और प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ठीक है राधे, हाँ सर जी। आगे बात करते हैं, यहां पर आकर सिक्योरिटी लेंडिंग की बात करते हैं। तो सिक्योरिटी लेंडिंग के अंदर मैंने एक शानदार एग्जांपल आपको देके समझाया था बातों को, जिसमें बोलते हैं कि भाई मान लीजिए यहां पर संजय सराफ सर हैं, यहां प्रवीण शर्मा सर हैं, यहां पर मैं हूं, यहां पर भंवर सर हैं, ठीक है। तो मेरे पास एक आइडिया है, क्योंकि बड़ा बिजनेस शुरू करने के लिए एक बड़ा आइडिया चाहिए होता है। मेरे पास एक आइडिया है और आइडिया के तहत अगर एक्स लिमिटेड का शेयर आज पांच सौ रुपए का, जो भविष्य में चार सौ रुपए का हो जाएगा, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं है, तो मैं इससे कैसे पैसे बना सकता हूं, बिना पैसों के पैसे कैसे बनाए जा सकते हैं। तो मैं गया प्रवीण शर्मा सर के पास में गया, जो कि एक स्टॉक ब्रोकर की भूमिका में यहां पर है। मैंने उनसे कहा कि सर मुझे एक्स लिमिटेड का एक शेयर बोरो करना, उधार चाहिए, किराए पे चाहिए, खरीद नहीं सकता, किराए पे चाहिए। तो किराए पर लेने के लिए जाऊंगा। तो शर्मा सर ने संजय सराफ सर को अप्रोच किया कि क्या आपके पास में कोई एक्स लिमिटेड का शेयर पड़ा है, पड़ा हुआ है आपके डीमेट अकाउंट में दे दीजिए, क्योंकि वैसे भी आपको क्या मिलने वाला है, इवन आप उधार दोगे तो चार पैसे किराए के जरूर मिल जाएंगे। मोर ओवर आपको जो डिविडेंड वगैरह जो भी आपको इसमें एक्रू होना हो सब आप ही को होगा, किराए पर देने से कोई ऐसा नहीं कि किसी दूसरे के पास चला जाएगा, वो वो सब आप ही को एक्रू होना है, तो अलग से आपको किराया भी मिल जाएगा। तो वो कन्विंस हो गए, बीस रुपए पर उन्होंने तीन चार महीने के लिए वो दे दिया उधार। मैंने यहां से एक्स लिमिटेड का शेयर उधार ले लिया और उसको उधार लेकर मैंने बाजार में बेच दिया। क्या ऐसा कर सकते हैं? यस, सेबी गाइडलाइन के मुताबिक उधार लेकर बेचा जा सकता है। तो मैंने उसको आज बेच दिया पांच सौ रुपए में, बीबी सर को बेच दिया, बीबी सर खुश, पांच सौ रुपए मुझे दे दिए उन्होंने, ठीक है जी। उसके बाद फिर क्या होता है वो समझिएगा। तीन चार महीने बाद जो मेरी कैलकुलेशन रही थी उसके मुताबिक क्या हुआ मालिक कि प्राइस डाउन हुआ, चार सौ रुपए प्राइस हो जाता है। आज मेरे जेब में पांच सौ रुपए आ गए थे, चूंकि मैंने शेयर बेच दिया था। मैंने चार सौ रुपए में बाजार से खरीद लिया और जो शेयर जहां से आया था वहीं पर उनको लौटा दिया। अब मेरी जेब में नेट सौ रुपए बच जाते हैं। सौ रुपए में से बीस रुपए किराया मैंने देना है किनको, प्रवीण शर्मा सर के थ्रू जाना है संजय सराफ सर को, बीस रुपए किराया चला जाएगा। प्रवीण शर्मा सर का कमीशन जाएगा पांच रुपए का, इसमें पच्चीस रुपए वो चले गए, कुल मिलाकर पिछहत्तर रुपए मेरे पास में बच जाते हैं। इस प्रकार से पूरे गेम में सेवेंटी फाइव रुपीज में कमा गया, बिना पैसा लगाए मैं पैसा कमा गया यहां पर। ठीक है सर जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब बताइए जीएसटी का सिनेरियो यहां पर क्या होगा। जो चार सौ पांच सौ रुपए के शेयर की खरीदारी और बेच, खरीद बेच हुई वो सिक्योरिटी है, सिक्योरिटी ना मनी है ना गुड्स है, उस पर जीएसटी की चर्चा नहीं होगी। जो पांच रुपए का शर्मा सर का कमीशन था उस पर जीएसटी आएगा, लेकिन नॉर्मल चार्ज मैकेनिज्म में Sharma sir liable to pay GST on rupees five. जो बीस रुपए का था, बीस रुपए निकले मेरे यहां से थे और पहुंचे बेसिकली यहां थे, लेकिन पहुंचे ऐसे थे, इनके थ्रू पहुंचे थे, स्टॉक ब्रोकर के थ्रू वो पैसे पहुंचे थे, तो यहां पर ही आपका आरसीएम लगाया जाएगा। I don't know Sanjay Saraf sir, मतलब इस क्वेश्चन के अंदर वैसे तो बहुत अच्छे से हैं संबंध अपने, लेकिन यहां इस क्वेश्चन के अंदर मैं उनको नहीं जानता हूं, मैं स्टॉक ब्रोकर के माध्यम से ही डील कर रहा हूं जो भी। तो जैसे बीस रुपए यहां से निकलेंगे उसी समय आरसीएम की चर्चा भी करा दी जाएगी। तो इसलिए बोला जाता है कि सिक्योरिटी लेंडिंग के मामले में जो बोरोवर होगा, लेंडर कौन है? संजय सराफ सर। बोरोवर कौन हूं? मैं। तो जो बोरोवर आदमी है वो उस रेंट पर, उस कमीशन पर जो भी बीस रुपए का था उस पर जीएसटी का पेमेंट करेगा। ऐसी वाली बात आपकी यहां पर बतलाई जाती है, राइट? हां सर जी एकदम ठीक है, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। तो जो बोरोवर होगा वो यहां पर जीएसटी का पेमेंट करेगा। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्या भला इसमें <clears throat> कि अगर इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज कर रही हो, इंपोर्ट ऑफ सर्विस कर रही हो, निश्चित तौर पर उस पर आरसीएम ही लगाया जाएगा। लेकिन एक इंपोर्ट ऑफ सर्विस ऐसी होती है जिसपे आरसीएम नहीं लगता है, वो है ओइडार की सर्विस। अगर ओइडार की सर्विस बाहर से ले रहे हो और लेने वाला अनरजिस्टर्ड आदमी है तो यहां इस पर हम जीएसटी इस अनरजिस्टर्ड व्यक्ति से, दस साल के बच्चे से जीएसटी नहीं लेते हैं, बल्कि ओइडार सर्विस प्रोवाइडर को यहां बुलाते हैं, कन्हैया कन्हैया तुम्हें आना पड़ेगा, आना पड़ेगा, और यहां पर उसको बोलते हैं कि तुझे जीएसटी का पेमेंट यहां पे आके करना पड़ जाएगा, वैसे करके। दूसरा transportation of goods by vessel, यह है ओशन फ्रेट। ओशन फ्रेट के संबंध में always whatever may happen, always always importer को ही जीएसटी पे करना पड़ेगा। ऐसा हो सकता है कि ओशन फ्रेट के संबंध में, because हम इंपोर्ट ऑफ गुड्स को महंगा करना चाहते हैं और ओशन फ्रेट के संबंध में हमारा टारगेट है कि जीएसटी ऑलवेज ऑलवेज आएगा। मोरओवर मान लीजिए शिपिंग कंपनी एनटीटी की है, बाहर की है, और जो भाड़ा दे रहा है वो भी बाहर का ही है, मान लो एक्सपोर्टर ने भाड़ा पकड़ा दिया है जो गुड्स का एक्सपोर्टर था, दोनों पार्टीज इंडिया के बाहर हैं, लेकिन प्लेस ऑफ सप्लाई सेक्शन थर्टीन एट के मुताबिक वो डेस्टिनेशन इंडिया में आएगा, जहां गुड्स का डेस्टिनेशन है वहीं सर्विस का डेस्टिनेशन बनता है, प्लेस ऑफ सप्लाई यहां पर आएगा। तो वैसे वाले मामले के अंदर हमारे सामने दिक्कत यह आ जाती है कि भाई दोनों पार्टी चूंकि बाहर हैं इसलिए हम जीएसटी रिकवर नहीं कर सकते, तो नॉर्मल केस में यहां पर एग्जम्पशन दी जाती है। पर, पर ओशन फ्रेट के संबंध में जीएसटी चाहिए था, मतलब चाहिए ही था, तो ऐसे वाले हालात के अंदर भी जीएसटी नहीं एग्जम्प्ट होगा, जीएसटी लेगा ही लगेगा, लेकिन यहां पर जीएसटी का पेमेंट ना सप्लायर करेगा ना रेसिपिएंट करेगा, बल्कि जो इंपोर्टर आदमी है उसे ऑलवेज जीएसटी का पेमेंट करना पड़ेगा in respect of ocean freight. वैसे करके हमारी बात होती है। उसके बाद नाइन फोर आ जाता है।
नाइन फोर के संबंध में यह बताया जाता है कि देखिए भाई साहब, अगर आप बात कर रहे हो हमसे सीमेंट की, तो <clears throat> ocean freight में सप्लायर जो होता है, उसमें नाइन फोर के अंदर जो आपका सप्लायर होता है ना मालिक, जो सप्लायर होता है आपका, वो होता है एक सप्लायर जो होता है आपका अनरजिस्टर्ड पर्सन होता है, रेसिपिएंट आपका रजिस्टर्ड व्यक्ति यहां पर होता है, रजिस्टर्ड व्यक्ति होता है, प्रमोटर व्यक्ति होता है। तो अगर बात करी जा रही है उसमें सीमेंट की, तो सीमेंट पे ऑलवेज आरसीएम लगाया जाएगा। अगर मान लीजिए कैपिटल गुड्स की बात करी जा रही है तो उस पर भी ऑलवेज आरसीएम ही लगाया जाएगा। इसके अलावा बाकी गुड्स या सर्विसेज की बात हो रही है तो वहां पर 80-20 का फॉर्मूला काम करेगा। अगर मान लीजिए 80 पर, अगर मान लीजिए आपने रजिस्टर्ड पर्सन से लिया 80%, तो ऑब्वियसली बात उस पर तो एनसीएम लगेगा, और अनरजिस्टर्ड से लिया 20%, प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन वगैरह वगैरह, 20% वहां तक लिया है तो 80% पे एनसीएम आ गया, 20% पर आरसीएम नहीं आएगा, क्योंकि अगर यहां पर भी आरसीएम लगेगा तो लोग इनसे काम लेना बंद कर देंगे। छोटे-छोटे जो, अ, कारोबारी हैं ये प्लम्बर वगैरह, इनका काम यहां पर रुक जाएगा। तो इसलिए सरकार ने 20% की छूट यहां पर दे दी है कि अगर 20% तक ले रहे हो तो आरसीएम नहीं लगेगा। आरसीएम नहीं लगेगा तो क्या एनसीएम लगेगा? ऐसी की तैसी वो सप्लायर जो है वो अनरजिस्टर्ड है, वो तो गेट नंबर 4 से निकल जाएगा, वो तो टैक्सेबल पर्सन ही नहीं कहा जाएगा। तो अल्टीमेटली 20% पर कोई जीएसटी की बात नहीं करी जाएगी। ठीक है, अगर मान लीजिए रेशियो ऐसे कर दिया, 70% लिया रजिस्टर्ड से, 30% ले लिया अनरजिस्टर्ड से, तो फिर क्या करके चलोगे? 70% पर एनसीएम यानी कि फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगा दिया जाएगा। बाकी जो 30% है उसमें पहला वाला जो 20 था उस पर तो कोई जीएसटी नहीं आएगा, लेकिन 20 से ऊपर वाला जो 10 है 10%, उस पर आपका रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगवा दिया जाएगा। तो ऐसे करके यहां पर बोली जाती है, 9-5 के अंदर चर्चा करी जाती है। उसके बाद <clears throat> ये सारी लिंकेज मैंने आपको प्रॉपर तरीके से यहां पे करके दी हुई है मालिक। एंड उसके बाद में फिर हमारी चर्चा होती है अगले चैप्टर की, और अगले चैप्टर का नाम है आपका इनवॉइस का। लेकिन इसके डिस्कशन हम करेंगे अपने अगले पार्ट में। राधा रानी कृपा आपके ऊपर सदा सदा यूं ही बनी रहे, इन्हीं कामनाओं के साथ मैं आपसे विदा लूंगा, और खूब मेहनत करते रहिए और पढ़ते रहिए मालिक। Thank you so much, wish you all the very best, bye, tata, love you. आज की मुलाकात बस इतनी, और कर लेना कल चाहे बात जितनी, फटाफट फटाफट रिवाइज कर जाओ। और इस रिवाइज करने के साथ साथ जो क्वेश्चन आंसर की बुक है आपकी, जो मेरी वेबसाइट पर अवेलेबल है, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आंसर, उसमें ढेर सारे क्वेश्चंस हैं, सारे क्वेश्चंस कर डालिएगा, जिससे कि आपके उम्दा नंबर आने से कोई रोक ना सके, ऑल इंडिया हाईएस्ट आने से आपके कोई रोक ना सके। ठीक है, thank you so much, bye, love you and tata, bye bye, bye bye.